हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका एजुकेटर Kamlaksh jha. इस Current Affairs के लेक्चर में आपको 14 से लेकर 18 December 2020 के पूरे टॉपिक्स मिलेंगे। पूरे टॉपिक्स ए टू जेड में आपके कवर कराऊंगा अभी इस लेक्चर में। और अगर आप किसी भी सरकारी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे civil services की, State Civil Services की, SSC, रेलवेज, बैंक या किसी भी सरकारी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप रेगुलरली इस सीरीज को अगर फॉलो करेंगे तो आपका 100% गारंटी सिलेक्शन होगा, क्योंकि यहां पर पूरे टॉपिक्स ए टू जेड आपके अब कवर होते हैं, राइट। पहले यहां पर इस चैनल पर मैं सिर्फ civil services एग्जामिनेशन की तैयारी कराता था, बट काफी सारे State Civil Services एग्जामिनेशन की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स को कुछ और फैक्चुअल डिटेल जो है वो पढ़ने की आवश्यकता होती थी, बट अब कुछ नहीं है, पूरी चीज जो है वो आपको कहीं से भी कहीं जाने की जरूरत नहीं, सब कुछ Current Affairs का यहाँ पर मिलेगा। हाँ, मैंने माना कि थोड़ा सा लेट चल रहा है, क्योंकि ये वाली सीरीज अपन ने लेट चालू करी थी, मेरे ख्याल से शायद 15 या 16-17 December से ये सीरीज जो है वो शुरू हुई है, राइट। तो इसलिए पुराना पेंडिंग टास्क था वो भी फिनिश करना था आप लोगों के लिए, और अभी अपकमिंग भी फिनिश करना है। और हाँ, फिर भी मैं थोड़ा स्लो चल रहा हूँ, मैं इस बात को बिल्कुल स्वीकारता हूँ, उसके लिए माफी चाहता हूँ, क्योंकि क्या होता है कि आप लोगों के लिए जो ये टॉपिक्स बनते हैं ये फिर रिकॉर्ड होते हैं, तो इसमें थोड़ा सा समय लगता है, राइट। और यहाँ पर मैं हड़बड़ी करने के चक्कर में आपके लिए टॉपिक्स अगर स्किप कर दूं तो वो मैं जो है वो अपने साथ जो है वो जस्टिस नहीं करूंगा, क्योंकि मेरे भी कुछ रूल्स रेगुलेशन मैं मानता हूं कि मैं अगर यहाँ पर आपको पढ़ा रहा हूं, आप लोग मुझ पर विश्वास कर रहे हो, तो यहाँ पे हर एक चीज मैं आपकी कवर कराऊंगा। तो देखिए, भले ही यहाँ पर आपको थोड़ा सा डिले लेक्चर मिले, बट एक चीज की तो गारंटी मैं आपको दूंगा कि आपके एग्जाम से पहले पहले एक तो पूरी चीज फिनिश करवा के दूंगा, दूसरी चीज हर एक चीज आपकी कवर होगी, ऐसी कोई चीज नहीं होगी जो आपकी छूटेगी यहाँ पर, राइट। और मतलब Current Affairs के जितने भी टॉपिक्स हैं वो पूरे के पूरे अपने ही लेक्चर से आते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो टॉपिक्स मैं कवर कराता हूँ आपके वो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर कराता हूँ। इसका आप proof भी देख सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन पर आपको proof वीडियो मिल जाएंगे, आप चेक कर लीजिएगा, राइट। तो चलो अभी आपका अब समय नहीं वेस्ट करूंगा ज्यादा बातचीत करने में, और आपका जो है वो लेक्चर आप शुरू कर लीजिए, देख लीजिए इस पूरे लेक्चर को अच्छे से, और लेक्चर अच्छा लगेगा गाइस तो लाइक जरूर कर देना और रेगुलरली फॉलो करना। आप ऐसा करोगे तो 100% गारंटी सिलेक्शन आपका होगा। गाइस यहाँ पर बात हो रही है रेड चैनल एग्रीमेंट के बारे में। तो सबसे पहली चीज तो ये एग्रीमेंट किसके बीच में साइन हुआ है, तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और IFRC, International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies, इनके बीच में ये साइन हुआ है। किस पर्पस के लिए साइन हुआ है? इमरजेंसी मेडिकल टीम इनिशिएटिव को इंप्लीमेंट करने के पर्पस के लिए ये साइन हुआ है। इसका हेडक्वार्टर IFRC का हमें जेनेवा स्विट्जरलैंड में देखने को मिलता है। तो थोड़ा सा डिटेल में इसके बारे में बात करते हैं, इस एग्रीमेंट के बारे में, क्योंकि आपको अच्छे से जानकारी होनी चाहिए कि ये एग्रीमेंट जो है वो किस पर्पस के लिए है। तो देखिए, कभी भी कहीं पर भी कोई डिजास्टर आता है, कोई भी ऐसी स्थिति होती है जहां पर जो सिविलियंस होते हैं इनोसेंट सिटीजन्स जो हम लोग को देखने को मिलते हैं, जो बेकसूर लोग होते हैं, जो कि किसी डिजास्टर के चपेट में आ गए होते हैं, विक्टिम बन गए होते हैं, या फिर कहीं कोई टेररिस्ट अटैक हो गया तो उस बीच सिविलियंस जो है वो फंस गए हैं, उनको नुकसान हुआ है, उनकी प्रॉपर्टीज डैमेज हुई है, राइट, और उनको, उनकी हेल्थ से रिलेटेड स्थिति जो है वो थोड़ी खराब हुई है। जैसे होता है ना कभी भी अर्थक्वेक आ गया, जैसे अर्थक्वेक आया था तो काफी सारे लोग जो है वो नीचे मलबे के नीचे जो है वो दब जाते हैं, राइट, तो उनको निकाला जाता है, काफी सारे लोग इंजर्ड हो जाते हैं, काफी सारे लोगों की डेथ हो जाती है, राइट। और ऐसी स्थिति में खाने पीने की भी सर्विसेज वहां पर अवेलेबल नहीं होती है, बहुत मुसीबत जो है वो जा, जाती है कभी भी कोई ऐसा डिजास्टर होता है। तो कभी भी किसी भी प्रकार का अगर ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस होता है तो उस बीच डॉक्टर्स की टीम, मेडिकल स्टाफ की टीम जो है वो वहां पर पहुंचे उस जगह पर और वहां पर लोगों की सेवा करे, तो उसको लेकर ये इनिशिएटिव हम लोग को देखने को मिलता है, इमरजेंसी मेडिकल टीम इनिशिएटिव। इसको इंप्लीमेंट करने के लिए ये रेड चैनल एग्रीमेंट हमें देखने को मिला है, राइट। क्लियर है यहां तक पूरी बात है? तो यही बेसिक चीज यही है कि हेल्थ और इमरजेंसी मेडिकल सर्विसेज जो है उसकी डिलीवरी को स्ट्रेंथन करने के लिए ये इमरजेंसी मेडिकल टीम इनिशिएटिव हमें देखने को मिलता है। कभी भी ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस आता है, जैसे कि कोई डिजास्टर हो गया, तो उस दौरान जो विक्टिम्स वगैरह जो होते हैं, पीड़ित वगैरह जो होते हैं, उनकी सहायता करने के लिए ये आ, नया इनिशिएटिव जो है वो लाया गया है। और आईएफआरसी की बात करें तो ये एक ह्यूमैनिटेरियन एड ऑर्गेनाइजेशन है, ये रिलीफ ऑपरेशन कंडक्ट करती है, मतलब विक्टिम्स की सहायता करने के लिए, पीड़ितों की सहायता करने के लिए अगर किसी भी प्रकार का डिजास्टर आता है तो। और आईएफआरसी की जो टोटल मेंबर कंट्री है आज की रेट में वो लगभग 192 हम लोग को देखने को मिलती है। और इसका हेडक्वार्टर मैंने आपको बता ही दिया है कि जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है, तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। इंडिया और कतार टास्क फोर्स की यहां पर बात करेंगे, बट बिफोर दैट कतार की लोकेशन आपको पता होनी चाहिए। देखो ये कतार कंट्री आपको यहां पर दिखाई दे रही है, यहां पर आप ईरान देखेंगे, ईरान के बगल में पाकिस्तान है, पाकिस्तान के बगल में हमारी कंट्री इंडिया है, ठीक है। तो ये ईरान है। यहां पर आप देखेंगे ईरान पे तो एक इस प्रकार का आपको एक फीचर दिखाई देगा, राइट। अगर आप मैप में देखेंगे, आपके दीवार के सामने अगर बड़ा सा मैप लगा होगा वर्ल्ड, वर्ल्ड का, तो वहां पर आप जाकर देखिए बाकायदा ये वाली चीज आपको दिखाई देगी। और इस एरिया को स्ट्रेट ऑफ होर्मुज कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Strait of Hormuz. यहीं पर आप देखेंगे कतार कंट्री है, उसके बगल में बहरीन आपको दिखाई दे रही है, यूएई आपको दिखाई देती है, ये सऊदी अरेबिया, राइट। तो यहां पर कतार कंट्री है। तो इंडिया और कतार टास्क फोर्स की यहां पर बात हो रही है। तो ये टास्क फोर्स किसके लिए बनाया गया है? तो देखिए कतार क्या कर रही है गाइस, कतार अभी एट प्रेजेंट हमारी कंट्री के अंदर एनर्जी सेक्टर पर इन्वेस्टमेंट करने वाली है, तो उसको लेकर ये टास्क फोर्स बनाया गया है कि ये टास्क फोर्स प्रोजेक्ट्स को आइडेंटिफाई करेगा कि किन किन प्रोजेक्ट में कतार अपना इन्वेस्टमेंट करेगी, राइट, और फिर वो इन्वेस्टमेंट वगैरह प्रोवाइड कराएगी इंडिया के अंदर। तो याद रखिएगा कतार इंडिया के अंदर एनर्जी सेक्टर में इन्वेस्टमेंट कर रही है और कहां कहां पर ये इन्वेस्टमेंट करेगी उसको आइडेंटिफाई करने के लिए ये टास्क फोर्स बनाया गया है। इस टास्क फोर्स के अंदर हम लोग को सीनियर ऑफिसर देखने को मिल रहा है पेट्रोलियम मिनिस्ट्री ऑफ इंडिया के, और वाइस प्रेसिडेंट हम लोग को देखने को मिल रहा है कतार पेट्रोलियम के, राइट। तो ये वाली चीज आप लोग को पता होनी चाहिए इसके बारे में। थोड़ा बेसिक फैक्ट जानो कतार के बारे में। तो पूरे दुनिया भर में जो ऑयल रिजर्व है उसका 1.5% के लगभग कतार के पास हमें देखने को मिलता है। और पूरे दुनिया भर में जो तेल का प्रोडक्शन होता है, उत्पादन होता है, तो उस मामले में कतार फोर्टीन्थ नंबर पे हमें देखने को मिलती है। तो ये वाली चीज आपको पता होनी चाहिए। और इंडिया और कतार के बीच में कौन सी एनुअल एक्सरसाइज होती है, ज्वाइंट एनुअल एक्सरसाइज, तो ज़ाइर अल बहर करके एक ज्वाइंट एनुअल एक्सरसाइज हम लोग को इंडिया और कतार के बीच में देखने को मिलती है। तो ये बेसिक फैक्ट भी आपको पता होना चाहिए। समुंदर समावे बूंद में, ये क्या है? ये एक किताब है। किसके द्वारा ये किताब लिखी गई है? तो श्री ओम बिरला जी के द्वारा ये किताब लिखी गई है। श्री ओम बिरला जी जो है वो लोकसभा के स्पीकर हम लोग को देखने को मिलते हैं। 13 December 2020 को इन्होंने ये किताब रिलीज करी है, जिस समय 19वीं एनिवर्सरी थी जब हमारे इंडियन पार्लियामेंट के ऊपर अटैक हुआ था। तो आप जानते हैं इंडियन पार्लियामेंट के ऊपर टेररिस्ट अटैक हुआ था, तो ये नाइनटीन एनिवर्सरी थी, तो इसी अवसर पर इन्होंने ये बुक को रिलीज करी है। इस, इस बुक का इंग्लिश वर्जन जो है वो है शौर्य अनबाउंड, द शौर्य अनबाउंड, ठीक है। तो ये वाली चीज भी आप लोग को पता होनी चाहिए, बुक से रिलेटेड डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकते हैं। एमआरएनए वैक्सीन, इंडिया के अंदर एमआरएनए वैक्सीन हमें देखने को मिल रही है। इंडिया के अंदर पहली बार ये बनाई गई है एमआरएनए वैक्सीन पूरी तरह से, राइट। और इसको डेवलप किया है पुणे के अंदर एक जेनोवा बायोफार्मास्यूटिकल्स है, उनके द्वारा ये वैक्सीन को डेवलप किया गया है। इस वैक्सीन का नाम है H G C zero one nine vaccine, right. इसका फेज वन और फेज टू क्लिनिकल ट्रायल जो है वो अभी रिसेंटली अप्रूव किया गया है drugs controller general of India के द्वारा। और ये जो वैक्सीन है इसको डेवलप किया गया है यूनाइटेड स्टेट्स की एच डी टी बायोटेक कॉर्पोरेशन के साथ मिलकर, राइट। तो ये वाली चीज आपको पता होनी चाहिए। अब एक स्कीम के बारे में बात करेंगे जिसमें राज्यों को स्पेशल असिस्टेंस प्रोवाइड किया जा रहा है कैपिटल एक्सपेंडिचर के लिए। सबसे पहली बात तो कैपिटल एक्सपेंडिचर होता क्या है, तो आसान भाषा में इसको समझो कि देखिएगा इस कैपिटल एक्सपेंडिचर का मतलब, एक्सपेंडिचर का मतलब आप जानते हैं, एक्सपेंडिचर का मतलब क्या होता है, खर्चा करना। कैपिटल एक्सपेंडिचर मतलब ऐसी चीजों पे खर्चा करना जो कैपिटल जो है वो बिल्डअप करे। कैपिटल का मतलब क्या होता है एक्चुअल में, जैसे कि मतलब अपना घर है या फिर अपना कोई ऑफिस है, एक बिल्डिंग है, तो वो क्या है, वो कैपिटल है, वो एक एसेट है, राइट। तो ये जो कैपिटल जो होता है, जैसे जैसे राज्यों के अंदर जो हम लोग को ब्रिजेस वगैरह देखने को मिलते हैं, रोड्स वगैरह जो देखने को मिलती है, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स देखने को मिलती है, तो वो सब कैपिटल्स हैं। तो राज्य जो है वो इन सब कैपिटल एसेट को बनाने पर खर्चा कर सकें, तो उसको लेकर ये स्कीम हमें देखने को मिल रही है। और ये स्कीम जो है वो लॉन्च की गई है आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंडर। अक्टूबर 2020 में इसको लॉन्च किया गया था। मेन एम यही है इस स्कीम का कि कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है वो राज्य सरकार इंक्रीज कर सके, यानी कि बना सके, यानी कि जो, जो ब्रिजेस वगैरह हैं, रोड्स वगैरह हैं, बिल्डिंग्स वगैरह हैं, इसको बनाने के लिए राज्य सरकारों के पास पैसा रहे और पैसा इन सब एसेट्स के ऊपर खर्चा करें राज्य सरकार, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिलती है। और तीन पार्ट्स में ये स्कीम है। पहला पार्ट नॉर्थ ईस्टर्न रीजन को कवर कर रहा है, जहां पर 200 करोड़ रुपए कवर किए, लगाए गए हैं, एलोकेट किए गए हैं। पार्ट टू के अंदर जो पार्ट वन में जो राज्य शामिल नहीं है, यानी कि apart from north eastern state सभी राज्य जो है वो इसमें कवर किए जाएंगे, बट नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स इसमें कवर नहीं की जाएंगी। और इसमें साढ़े सात हजार करोड़ रुपए का एलोकेशन किया गया है। और पार्ट थ्री की बात करें गाइस तो इसमें स्पेशली फोकस किया गया है सिटीजन सेंट्रिक रिफॉर्म के ऊपर, यानी कि ऐसी चीजें जिस, जिससे कि सिटीजन जो है उनको फायदा हो, तो उस पर जो है वो फोकस करते हुए खर्चा किया जाएगा और इसमें दो हजार करोड़ रुपए एलोकेट किए गए पार्ट थ्री के अंदर। तो ये बस बेसिक फैक्ट है जिसके बारे में आपको एक जानकारी होनी चाहिए। International universal health coverage day ये कब सेलिब्रेट किया जाता है? बारह December को सेलिब्रेट किया जाता है। किसके द्वारा ये सेलिब्रेट किया गया था? यूनाइटेड नेशन के द्वारा, और भी दूसरे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस इसको सेलिब्रेट करते हैं। और international universal health coverage day की जो इस बार की थीम है वो है health for all protect everyone. Health for all protect everyone की सभी को संरक्षण देना है, प्रोटेक्शन देना है, राइट, और सभी जो है वो हेल्दी रहे, तो इस पर मेनली फोकस करना है। तो देखिए अभी हमारे यहाँ पर जो क्राइसिस चल रही है, कोरोना वायरस का जो इशू हम लोग को देखने को मिल रहा है, तो इस समय हम लोग को बहुत ही ज्यादा आवश्यकता है कि आने वाले समय के लिए हम लोग को एक सेफ और हेल्दी फ्यूचर जो है वो बनाना है, राइट। और ये कब पॉसिबल हो पाएगा? जब हम लोग इन्वेस्टमेंट करेंगे हेल्थ सिस्टम के ऊपर, राइट। तो हेल्थ सिस्टम पर इन्वेस्टमेंट एसेंशियल है इन सब चीजों को अचीव करने के लिए। फ्यूचर में आ, सभी लोग जो है वो हेल्दी रहें, सेफ रहें, सिक्योर रहें, तो इस चीज के लिए हेल्थ सिस्टम जो है उसमें इन्वेस्टमेंट करना बहुत जरूरी है। तो इस चीज पर स्ट्रेस डालते हुए ये international universal health coverage day जो है वो सेलिब्रेट किया गया। इसके नाम से ही एग्जैक्टली समझ में आ रहा है कि यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज डे की सभी जगह पर हेल्थ से रिलेटेड फैसिलिटीज जो है वो प्रोवाइड की जाए, राइट, और सभी लोगों को हेल्थ केयर फैसिलिटीज जो है वो मिल सके, एक्सेस मिल सके उसका। तो ये चीज हम लोग को इसके नाम से ही समझ में आती है। आगे की बात करें, एक रिपोर्ट सामने आई है, smuggling in India report 2020। India में जो स्मगलिंग होती है उसको लेकर ये रिपोर्ट हमें देखने को मिल रही है। तो जहां पर ड्रग ट्रैफिकिंग सबसे ज्यादा हम लोग को देखने को मिलती है, म्यांमार से जो रूट्स जो हम लोग को सामने नजर आते हैं, जहां पर सबसे ज्यादा ड्रग ट्रैफिकिंग होती है, यानी कि जो ड्रग्स वगैरह नहीं होते, कोकीन, हेरोइन, ये सब जो ड्रग्स हम लोग को देखने को मिलते हैं, जिसका सप्लाई होता है, जिसकी स्मगलिंग होती है, तो बताया जा रहा है कि मिजोरम में ये सबसे ज्यादा स्मगलिंग होती है, म्यांमार से ये आती है और मिजोरम में सबसे ज्यादा हम लोग को देखने को मिलती है। और पांचवी इंडिया म्यांमार बायलैटरल मीटिंग जो है वो ड्रग कंट्रोल ऑपरेशन के ऊपर हमें देखने को मिली है। और मीटिंग के दौरान narcotics control bureau of India और central committee on drug abuse control of Myanmar, तो इन्होंने एक एग्रीमेंट किया है जिसके तहत अब ये इंफॉर्मेशन आपस में एक दूसरे के साथ शेयर करेंगे, जिससे कि जो नए नए ड्रग्स के जो रूट्स बन रहे हैं, जो नए नए स्मगलर सामने आ रहे हैं, जो भी लोग हैं जो ड्रग स्मगलिंग में इन्वॉल्व हैं, अगर उनको हमारी सिक्योरिटी या म्यांमार की सिक्योरिटी फोर्सेस पकड़ती हैं तो ये पूरी इंफॉर्मेशन आपस में जो है वो शेयर की जाएगी इंडिया और म्यांमार के बीच में, राइट, जिससे कि बेटर तरीके से कंट्रोल किया जा सके इस प्रकार के ड्रग्स की स्मगलिंग का, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिल रही है। और सिंथेटिक ड्रग्स और याबा टैबलेट्स ये नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में म्यांमार के थ्रू जो है वो स्मगल स्मगल की जाती है, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिली है।
गाइज ई कोर्ट्स प्रोजेक्ट की यहां पर बात हो रही है, तो ई कोर्ट्स नाम से ही आपको समझ में आ जाना चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक कोर्ट्स की यहां पर बात हो रही है। तो ये ऐसे कोर्ट होते हैं जहां पर मामले जो होते हैं वो ऑनलाइन जो है वो फाइल किए जाते हैं, लिटिगेंट्स वगैरह जो होती है, कंप्लेंट्स जो होती है वो ऑनलाइन फाइल की जाती है इलेक्ट्रॉनिकली, राइट। केस का जो स्टेटस है वो ऑनलाइन चेक किया जा सकता है, कोर्ट की फीस जो है वो पे की जा सकती है ऑनलाइन, फाइन्स वगैरह जो है वो ऑनलाइन पे किया जा सकता है। तो ये सब चीजें जो है वो ई कोर्ट्स के अंडर हमें देखने को मिलती हैं, इलेक्ट्रॉनिक कोर्ट्स के अंदर देखने को मिलती है। सन 2007 से हमारी कंट्री में नेशनल ई गवर्नेंस प्लान के पार्ट के तौर पर ये ई कोर्ट प्रोजेक्ट जो है उसको लागू किया गया था। हालांकि 2005 में ही ये आ चुकी थी। इसको national policy and action plan ICT के इंप्लीमेंटेशन का, आईसीटी के, अ, आईसीटी को लागू करना था, हमें ई कोर्ट्स का कंसेप्ट लाया था हम लोगों ने आईसीटी को शामिल करने के लिए कोर्ट्स के अंदर, राइट। तब जाकर ये इलेक्ट्रॉनिक कोर्ट्स का कंसेप्ट सामने आया और इसको हम लोगों ने national policy and action plan के अंडर रख दिया था, राइट, 2005 में। और फिर 2007 से इसको इंप्लीमेंट करना शुरू किया। फिर बाद में हम लोगों ने दो फेज सामने लेकर आए थे, फेज 1 और फेज 2। फेज 1 जो था वो 2010 से 15 तक का था, फेज 2 जो था 2015 से 20 तक का था, जिसमें हम लोगों ने खर्च किए हैं 1670 करोड़ रुपए ई कोर्ट प्रोजेक्ट्स को इंप्लीमेंट करने के लिए, राइट। तो ये वाली चीज आप लोग को पता होनी चाहिए, बेसिक सी, जिसके बारे में आइडिया होना चाहिए। अब बात करेंगे रामानुजन प्राइज की। तो रामानुजन प्राइज की बात हो रही है तो ऑब्वियस सी बात है कि ये प्राइज जो है वो मैथमेटिशियन को ही दिया जाएगा, राइट। और 2020 का जो ये प्राइज है वो किसको दिया गया है, तो डॉक्टर कैरोलिना अराजुओ को ये प्राइज मिला है, 2020 का प्राइज, राइट। मैथमेटिशियन है ये डॉक्टर कैरोलिना, और ये institute for pure and applied mathematics जो रियो दे जेनेरियो में है, तो वहां की ये मैथमेटिशियन हम लोग को देखने को मिलती है। और ये जो प्राइज है रामानुजन प्राइज, ये हर साल दिया जाता है यंग मैथमेटिशियन को, याद रखिएगा, उनको दिया जाता है जिनकी उम्र 45 साल से कम की होती है और जिन्होंने आउटस्टैंडिंग रिसर्च की होती है डेवलपिंग कंट्री के अंदर, अ, मैथमेटिक्स की फील्ड में, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिलती है। तो यहाँ पर दो चीज आपको पता होनी चाहिए, एक तो एज फैक्टर पता होनी चाहिए, दूसरी बात डेवलपिंग कंट्री पता होनी चाहिए, तीसरी बात मैथमेटिक्स, वो तो पता ही होगा, रामानुजन जी का नाम यहाँ पर सामने आ गया है तो, राइट। आगे की बात करें, ये पहली नॉन इंडियन वुमेन मैथमेटिशियन है जिनको ये प्राइज मिला है, तो इसलिए ये चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ये भी पूछ लिया जा सकता है, पहली नॉन इंडियन वुमेन, अ, जो मैथमेटिशियन है जिनको ये रामानुजन प्राइज दिया गया है, तो वो ये है हम लोग को देखने को मिल रही है, डॉक्टर कैरोलिना, ठीक है, ये है डॉक्टर कैरोलिना, राइट। और बताया गया है कि birational geometry, algebraic geometry, Fano varieties और फोली, फोलिएशंस, तो इन सब पर्टिकुलर एरिया में स्पेशलाइजेशन इन्होंने हासिल किया था, तो उसको आइडेंटिफाई करते हुए उनकी रिसर्च को देखते हुए ये अवार्ड उनको दिया गया है। H D one zero six nine zero six B ये क्या है? तो ये एक नया प्लैनेट है, याद रखिएगा। ये प्लैनेट नाइन जो है हम लोग को देखने को मिल रहा है, हाइपोथेटिकल प्लैनेट ये हम लोग को नजर आ रहा है। ये बताया जा रहा है कि धरती से दस गुना ज्यादा बड़ा है साइज में, राइट। पहली बार इस प्रकार के प्लैनेट का जिक्र किया गया था दो हज़ार बारह में, राइट। तो ये वाली चीज भी आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए कि एक प्रकार का नया प्लैनेट जो है वो कंफर्म कर रहे हैं अभी जो हमारे रिसर्चर्स हैं कि ये प्लैनेट हमें देखने को मिल रहा है, दस गुना ज्यादा बड़ा है ये धरती से, राइट। सिनेमा SCOPE या फिर सिनेमा स्कोप आप कह सकते हो। एससीओ जो है वो इसलिए रखा गया है क्योंकि शंघाई कॉपरेशन ऑफ इंडिया का ये हम लोग को देखने को मिल रहा है सिनेमा स्कोप, राइट। तो इस एससीओ यानी कि शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का भी है और स्कोप तो आप जानते हैं सिनेमा स्कोप हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो ये एक मूवी सीरीज है सिनेमा स्कोप, ठीक है। इसको इंडियन एम्बेसी जो बीजिंग में मौजूद है तो उनके द्वारा लॉन्च किया गया है और ये शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन कंट्रीज के लिए ये सीरीज लॉन्च की गई है। और एम्बेसी इसमें दिखाएगी बारह से भी ज्यादा मूवीज, दो बारह नहीं दो डजन यानी कि चौबीस से भी ज्यादा इंडियन मूवीज दिखाएगी, जिसको रशियन लैंग्वेज में जो है वो डब किया जाएगा और मंथली बेसिस पर ये मूवी जो है वो दिखाई जाएगी सिनेमा स्कोप सीरीज के तहत। तो सिनेमा स्कोप सीरीज जो है वो किसकी है? तो याद रखना शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन कंट्री के लिए ये सीरीज लॉन्च की गई है इंडियन एम्बेसी जो बीजिंग में है, चाइना के अंदर है, उसके द्वारा। नेशनल सेंटर फॉर दिव्यांग एम्पावरमेंट की यहां पर बात करेंगे। सबसे पहली चीज तो दिव्यांग एम्पावरमेंट की बात हो रही है, जो दिव्यांगजन जो पर्सन होते हैं यानी कि जो फिजिकली हैंडीकैप जो पर्सन होते हैं उनके सशक्तिकरण की यहां पर बात हो रही है और ये नेशनल सेंटर है उनके सशक्तिकरण के लिए, दिव्यांगजन के सशक्तिकरण के लिए, राइट। तो इसको किसके द्वारा स्टैब्लिश किया? तो CRPF, central reserve police force के द्वारा इसको स्टैब्लिश किया गया है। जो लाइन ऑफ ड्यूटी के समय पर यानी कि जो ऑपरेशंस वगैरह कभी-कभी कुछ होते हैं तो उस समय हमारी जो फोर्सेज होती है वो इंजर्ड हो जाती है और इतनी बुरी तरीके से हमारी फोर्सेज इंजर्ड होती है किसी ऑपरेशन के दौरान या मिशन के दौरान कि वो जो ऑफिसर जो होते हैं वो दिव्यांगजन तक हो जाते हैं, यानी कि फिजिकली हैंडीकैप हो जाते हैं। तो ऐसे जो हमारे ऑफिसर हैं गाइस, तो उनको दोबारा से रीस्किल और रिहेबिलिटेट करने के लिए ये सेंटर जो है वो लाया गया है और सेंटर के अंदर वर्ल्ड क्लास फैसिलिटीज जो है वो मौजूद होंगी। जिन भी फैसिलिटीज की आवश्यकता दिव्यांगजन को होती है वो पूरी फैसिलिटीज इस सेंटर में हमें देखने को मिले। देखिए गाइस, यहां पर बात हो रही है वर्जिन गैलेक्टिक के बारे में। तो वर्जिन गैलेक्टिक जो है गाइस ये क्या है पहले इसको मैं आपको बताता हूं। तो ये एक कमर्शियल स्पेस लाइन है जिसको स्टैब्लिश किया गया था दो हज़ार चार में। यूनाइटेड किंगडम के एक बिलियनियर हैं रिचर्ड बैरसन, तो उनकी वर्जिन ग्रुप ऑफ कंपनीज है उसका ये पार्ट है वर्जिन गैलेक्टिक, राइट। ये क्या करती है कंपनी? ये इस प्रकार के स्पेसशिप, स्पेसक्राफ्ट जो है वो बनाती है, तैयार करती है। अभी हुआ क्या था, इनका स्पेसशिप टू यूनिटी जो था उसकी टेस्ट फ्लाइट जो है वो चल रही थी, बट इन्होंने उसकी टेस्ट फ्लाइट को जो है वो अबॉर्ट कर दिया, कैंसिल कर दिया, रद्द कर दिया। क्योंकि हुआ ये था कि इनकी जो मतलब जो मदरशिप जो थी, यानी कि ये दो शिप हम लोग को देखने को मिली थी स्पेसक्राफ्ट, उसकी जो मदरशिप थी उसका इसके साथ कनेक्शन जो है वो टूट गया था, राइट। तो इसको लेकर इन्होंने अपने मिशन को जो है वो अबॉर्ट कर दिया था, यानी कि टेस्ट फ्लाइट को जो है वो अबॉर्ट कर दिया था। और ये जो कंपनी है इसने पहली मैंड टेस्ट जो है वो spaceship two space flight system की लेकर आई है, लॉन्च करी है। और ये मैक्सिको, न्यू मैक्सिको जो यूनाइटेड स्टेट्स में हमें देखने को मिलता है, तो वहां से ये लॉन्च की गई है, ठीक है। तो ये वाली बस बेसिक सा फैक्ट है जिसके बारे में एक आपको जनरल आइडिया होना चाहिए। सस्टेनेबल माउंटेन डेवलपमेंट समिट की यहां पर बात हो रही है, तो इसको किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाता है? इंडियन माउंटेन इनिशिएटिव के द्वारा इसको ऑर्गेनाइज किया जाता है। इसका ये नवा एडिशन हम लोग को इस समिट का देखने को मिला था, December 12 को देहरादून में ये हुआ था। और इस साल की जो इसकी थीम थी वो है emerging pathway for building resilient post COVID nineteen mountain economy adoption innovation and acceleration. तो ये बेसिकली माउंटेन्स वगैरह जो है गाइस, तो उसके संरक्षण के लिए, उसके प्रोटेक्शन के लिए जो है ये बेसिकली ये uh, काम करती है ये इंडियन माउंटेन इनिशिएटिव, राइट। देखिए अब बात करेंगे इंटरनेशनल क्लाइमेट एक्शन समिट के बारे में। तो देखो अभी इस साल ग्लासगो, ग्लासगो स्कॉटलैंड की एक सिटी है ग्लासगो, तो वहां पर 26वीं कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी जो है वो होने वाली है। तो उससे पहले ये इंटरनेशनल क्लाइमेट एक्शन समिट जो है वो अभी हमें देखने को मिली है। और इसको ऑर्गेनाइज और को-होस्ट किया गया है यूनाइटेड नेशन, यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस के द्वारा, चिले और इटली की पार्टनरशिप के तहत। और ये समिट का मेन एम क्या है गाइस? तो देखो जो भी कंट्रीज, सिटीज, बिजनेसेस जिन्होंने नेट जीरो कार्बन एमिशन के अपने अचीवमेंट जो है वो किए हैं और क्लाइमेट फाइनेंसेस को बढ़ाने पर काम किया है, तो उसको हाईलाइट करने के लिए ये समिट हमें देखने को मिली थी। मतलब मोटे-मोटे तौर पर कि जिन भी पर्टिकुलर सिटीज के अंदर जिन्होंने काम किया हो या जिस भी कंट्रीज के अंदर काम हुआ हो कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन को कंट्रोल करने के ऊपर, राइट, तो ऐसी सिटीज, ऐसी या फिर कंपनी हुई या फिर कंट्री हुई, तो उनको आइडेंटिफाई किया जाएगा और उनके जो कार्य हैं जिस पर, जिस, जिसके तहत उन्होंने कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन को कंट्रोल करने पर फोकस किया है, उसकी प्रशंसा की जाएगी, राइट, उसको हाईलाइट किया जाएगा। और जिन्होंने भी क्लाइमेट फाइनेंसेस को बढ़ाने के ऊपर, यानी कि क्लाइमेट चेंज को रोकने के लिए जो इन्वेस्टमेंट जो किया जाता है, खर्चा जो किया जाता है, वेरियस टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट किया जाता है, तो उस चीज के लिए जिसने भी फाइनेंस वगैरह किया होगा, यानी कि इन्वेस्टमेंट किया होगा, पैसे लगाए होंगे, तो उसको भी जो है वो हाईलाइट किया गया है इस समिट के दौरान। और पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट जो है ये इसकी फिफ्थ एनिवर्सरी हम लोग को देखने को मिली थी, क्योंकि 2015 का पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट हम लोग को देखने को मिला था, आप जानते ही हैं इसके बारे में। सैन इसिड्रो मूवमेंट या आंदोलन काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है कि सैन इसिड्रो आंदोलन जो है वो कहां पर चल रहा है। तो क्यूबा आपको पता होना चाहिए कि क्यूबा के अंदर ये आंदोलन हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ के लोग जो है वो क्यूबा की सरकार के अगेंस्ट जो है वो खड़े हुए हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिल रही है, विद्रोह कर रहे हैं क्यूबा की सरकार के अगेंस्ट यहाँ के लोग। और सैन इसिड्रो क्या है, तो ये चीज अगर पूछ लिया है तो याद रखिएगा यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। कभी-कभी ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि सैन इसिड्रो कहां पर है, तो क्यूबा आपको याद रखना है। ऐसे क्वेश्चन डायरेक्ट बनते हैं। तो थोड़ी सी बात करते हैं इस आंदोलन के बारे में कि क्यूबा में ये आंदोलन जो है वो सैन इसिड्रो आंदोलन ये क्यों चल रहा है। तो हुआ क्या है गाइस, तो ये 2018 से ही ये शुरू हो गया है। डिक्री 349 के अगेंस्ट ये आंदोलन हमें देखने को मिल रहा है। क्यूबा की सरकार लेकर आई थी डिक्री 349। इस डिक्री के तहत वहां के जो लोग हैं क्यूबा के, स्पेशली आर्टिस्ट, उनको अगर अपनी कोई भी आर्ट वर्क को रिलीज करना है मार्केट में तो उससे पहले उनको सरकार से परमिशन लेनी पड़ेगी, सरकार की इजाजत लेनी पड़ेगी। तो देखिए इजी तरीके से समझाता हूं, जैसे कि क्यूबा के अंदर कोई पेंटर है, उसको अगर मार्केट में पेंटिंग अपनी पब्लिश करनी है, रिलीज करनी है, तो उससे पहले उसको सरकार से इजाजत लेनी होगी। अगर कोई बुक का पब्लिशर है, उसको अपनी बुक रिलीज करनी है तो सरकार से इजाजत लेनी होगी। अगर कोई जर्नलिस्ट है, उसको कोई news या कोई जर्नल अपनी रिलीज करनी है, राइट, या आर्टिकल रिलीज करना है, तो उससे पहले सरकार की इजाजत लेनी पड़ेगी। तो ऐसी सेंसरशिप जो है वो सरकार ने क्यूबा के अंदर लोगों पर लगाई हुई है, स्पेशली आर्टिस्ट के ऊपर लगाई हुई है कि आर्टिस्ट को अगर कहीं पर इवन परफॉर्म करना है पब्लिक या फिर इवन प्राइवेट स्पेस में भी, तो फिर मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर से परमिशन लेने की आवश्यकता होगी क्यूबा के, राइट। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है। तो इसलिए लोग बाग जो है वो सैन इसिड्रो में आकर इकट्ठे हो गए हैं, तो इसलिए ये टॉपिक हम लोग को news में देखने को मिला था। और सैन इसिड्रो कैपिटल सिटी हम लोग को क्यूबा की देखने को मिलती है और ये लार्जेस्ट प्रोविंस है, काफी मेजर पोर्ट्स और लीडिंग कमर्शियल सेंटर हम लोग को क्यूबा के यहां पर नजर आते हैं। और फोर्थ, अ, लार्जेस्ट मेट्रोपॉलिटन सिटी ये कैरिबियन रीजन की हम लोग को नजर आती है, राइट, अ, ये वाली सैन इसिड्रो। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। एनिग्मा, एनिग्मा क्या है गाइस? तो ये इंक्रिप्शन डिवाइस हम लोग को देखने को मिलती है। इंक्रिप्शन डिवाइस एनिग्मा, इंक्रिप्शन का मतलब क्या होता है? जैसे कि, अ, जो व्हाट्सएप के अंदर चैट्स जो होती है वो इंक्रिप्टेड होती है, यानी कि उसको कोई और पढ़ नहीं सकता, जो सेंडर है और जो रिसीवर है उनके अलावा कोई और पढ़ नहीं सकता, तो वो एनक्रिप्शन होता है, लॉक होता है, राइट। तो ये एनक्रिप्शन डिवाइस हम लोग को देखने को मिल रही है। तो एनिग्मा एक एनक्रिप्शन डिवाइस है जिसका उपयोग जर्मन की नाजी के द्वारा जो है वो किया गया था सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान सीक्रेट मैसेजेस को एनकोड करने के लिए। और रिसेंटली जो है ये एक बाल्टिक सी के अंदर एक डाइवर था, यानी कि उसने जो छलांग लगाई थी अंदर नीचे गया था डाइवर, तो उसने, अ, ये डिवाइस जो है वो निकाल ली, ठीक है। तो ये डिवाइस निकली है तो अभी बाल्टिक सी के अंदर। अब मेरा आपसे एक क्वेश्चन है, नीचे कमेंट बॉक्स पर आंसर लिख कर बताइए, बाल्टिक सी जो है वो कौन सी कौन सी कंट्रीज के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करती है? तो नीचे कमेंट बॉक्स पर जो है वो कंट्रीज का नाम लिखकर बताइएगा। अब बात करेंगे शेरमान एक्ट के बारे में, इस कानून के बारे में बात करेंगे, शेरमान एक्ट। तो ये एक एंटी ट्रस्ट एक्ट हम लोग को यूएसए का देखने को मिलता है जो कि 1890 में पास हुआ था। एंटी ट्रस्ट एक्ट का मतलब क्या है? जैसे कि हमारी कंट्री के अंदर जो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है उसका क्या काम होता है गाइस? उसका काम ये होता है कि हमारी कंट्री के अंदर जो मार्केट्स है वहां पर कंपटीशन हेल्दी रहे, मतलब वहां पर कोई भी इंडिविजुअल अपनी, अ, मोनोपोली ना जमाए। जैसे कि एग्जांपल के तौर पर किसी मार्केट के अंदर एक कपड़े की दुकान खोली, एक कपड़े का शोरूम खुला, उस शोरूम का मालिक जो है वो गुंडा है, उसने वहां पर उस मार्केट के अंदर कह दिया कि कोई और दूसरा दुकानदार यहां पर कपड़े की दुकान नहीं खोलेगा, यानी कि उसने क्या किया, उस मार्केट के अंदर कंपटीशन को एंड कर दिया, अपनी मोनोपोली जमा दी। और मोनोपोली के नुकसान क्या होते हैं गाइस? तो मोनोपोली का नुकसान कंज्यूमर जो होते हैं वो भरते हैं। जैसे कि मार्केट के अंदर मैं गया और उस मार्केट में सिर्फ एक ही कपड़े की दुकान है और दूसरा मार्केट जो है वो मेरी लोकेशन से करीब 50 किलोमीटर दूर है, तो मैं दूसरे मार्केट जाकर अपने पेट्रोल तो खर्च नहीं करूंगा, मुझे उसी कपड़े की दुकान से सामान खरीदना होगा। तो आप बोलोगे सर उसमें बुराई क्या है? उसमें बुराई यह है कि उस कपड़े की दुकान वाला अपनी मनमर्जी के पैसे जो है वो चार्ज करेगा, राइट। और मजबूरी एक कंज्यूमर की वही होगी कि उसको वहीं से ही लेना पड़ेगा, भले ही वो कितने पैसे जो है वो चार्ज करे, क्योंकि कंज्यूमर के पास फिर कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है ना, दूसरा ऑप्शन है तो उसके लिए उसको टाइम और अपना पेट्रोल खर्च करके जाना पड़ेगा दूसरी जगह, राइट। तो ये ऐसी स्थिति जब कंट्री के अंदर डेवलप होती है तो वो अल्टीमेटली कंज्यूमर के लिए नुकसान का सौदा होता है। तो इसको कंट्रोल करने के लिए हमारी कंट्री के अंदर कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया देखने को मिलती है, जो कि काम करती है। वैसे ही यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर एंटी ट्रस्ट एक्ट जो है वो इसी चीज के लिए पास किया गया था 1980 में। इसका मेन पर्पस यही था कि हेल्दी कंपटीशन यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर, अ, मेंटेन रहे, तो उसको प्रमोट करने के लिए किया गया था। और अभी रिसेंटली, अ, UCFTC फेडरल ट्रेड कमीशन जो है उन्होंने एंटी ट्रस्ट लॉसूट जो है वो फेसबुक के अगेंस्ट फाइल किया है कि फेसबुक अपनी मोनोपोली जमा रहा है। तो ये वाली चीज इस प्रकार की देखने को मिली थी, तो इसलिए ये टॉपिक news में था। तो दो चीज याद रखना, फेसबुक के अगेंस्ट एंटी ट्रस्ट, अ, लॉ के तहत जो है ये एक केस जो है वो फाइल किया है यूनाइटेड स्टेट्स ने, तो इसलिए ये टॉपिक news में देखने को मिला था। और इसको शर्मान एंटी ट्रस्ट एक्ट कहते हैं। तो क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि शर्मान एंटी ट्रस्ट एक्ट जो है वो किस, किसका कानून है, तो यूनाइटेड स्टेट्स का ये कानून है हेल्दी कंपटीशन को प्रमोट करने का, ये कानून हम लोग को देखने को मिलता है, राइट, कि मोनोपोलीज को प्रिवेंट करने के लिए ये कानून लाया गया है। तो वही चीज जो मैंने भी आपको एक्सप्लेन करी। One time voluntary disclosure scheme for exotic animals की यहां पर बात हो रही है। तो सबसे पहली बात तो एग्जॉटिक एनिमल्स क्या हैं ये आप समझो, या एग्जॉटिक स्पीसीज क्या होती हैं। तो ऐसी स्पीसीज जो कि एक ज्योग्राफिकल रेंज के बाहर की होती है, यानी कि अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया से, इंडिया के बाहर से लाई गई जो स्पीसीज होती है, राइट, फॉरेन स्पीसीज, काफी सारे लोग, अ, शौकीन होते हैं कि वो बर्ड्स वगैरह लेकर आते हैं फॉरेन से, राइट, मंगवाते हैं, राइट। काफी बार आपने सुना भी होगा कि, अ, अ, बर्ड्स वगैरह की, या फिर जनरली हम लोग को देखने को मिलता है कि जो कछुए वगैरह होते हैं उनकी स्मगलिंग की जाती है, राइट। तो काफी सारे लोग इंडिया में शौकीन होते हैं इस प्रकार की स्पीसीज पालने के, अपने पास रखने के, राइट। तो यहाँ पर कहा गया है कि वन टाइम वॉलंटरी, यानी कि एक बार 30 दिन के अंदर अंदर लोग बाग जो है वो अपनी खुद ब खुद बता दें कि उनके पास कौन सी स्पीसीज है। यानी काफी सारे लो-, लोग जो होते हैं ना स्मगलिंग क-, करके लेकर आते हैं, फिर वो बेचते हैं यहाँ पर, राइट, इंडिया में, और काफी सारे लोग परचेज कर लेते हैं। तो यहाँ पर सरकार ने बोला है कि एक बार में बता दो कि किनके पास कौन सी कौन सी स्पीसीज है, राइट, और अगर बता दोगे अभी समय रहते हुए टाइम लिमिट के दौरान तो आपके खिलाफ कार्रवाई नहीं की जाएगी, और अगर नहीं बताओगे तो सख्त कार्रवाई की जाएगी अगर पकड़ा जाते हो तो। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिल रही है। तो सबसे पहली चीज तो ये आप लोग को समझ में आनी चाहिए कि सरकार ऐसा क्यों कर रही है, क्यों बोल रही है कि एग्जॉटिक स्पीसीज के बारे में इंफॉर्मेशन दो। तो देखिए क्या होता है गाइस, ये सब जो स्पीसीज होती है ना इनको संरक्षण दी जाती है, जैसे CITES या IUCN ये बताती है कि ये स्पीसीज की संख्या कितनी है, फिर उसको संरक्षण दी जाती है, उनको प्रोटेक्शन दी जाती है। काफी सारे लोग जो हैं वो स्पीसीज को अपने पास पालते हैं, ऐसी स्पीसीज को पालते हैं जिनको प्रोटेक्ट करना जरूरी होता है, या फिर ऐसी स्पीसीज को पालते हैं जो कि ह्यूमंस के लिए खतरनाक हो सकती है, राइट। कैसे खतरनाक हो सकती है, जैसे कि अभी ये कोरोना वायरस है, कोरोना वायरस कैसे आया है, एक चमगादड़ के थ्रू आया है या फिर पेंगोलिन के थ्रू आया है, तो किसके थ्रू आया ये, वाइल्ड स्पीसीज के थ्रू आया है, राइट, कोरोना वायरस। तो इस प्रकार की जूनोटिक डिजीज जो है वो फैले नहीं इंडिया में, और उसको समय रहते कंट्रोल किया जा सके, इसलिए पूरी इंफॉर्मेशन जो है वो मांगी जा रही है कि जिन जिन के पास ऐसी स्पीसीज है बता दीजिए, या फिर अगर आपके पास कोई स्पीसीज है उसकी डेथ हो गई तो भी आप बताइए, राइट, जिससे कि रेगुलेशन जो है वो रखा जा सके, उसके ऊपर नियंत्रण रखा जा सके, मॉनिटर किया जा सके कि कहां कहां पर किस, किस प्रकार की स्पीसीज है। अगर कोई स्पीसीज ह्यूमन के लिए डेंजरस हुई और साइंटिस्ट रिसर्चर जो है वो उसने क्लेम कर दिया कि हाँ यार ये डेंजरस है, तो तुरंत वहां पर जाकर उस स्पीसीज को, अ, चेक किया जा सकता है कि कहीं उसके थ्रू कोई वायरस तो नहीं फैल रहा है, राइट। क्योंकि ह्यूमन और एनिमल का जो ये कॉन्टेक्ट बढ़ता जा रहा है, इसके कारण से काफी सारे वायरस हम लोग को सामने आने वाले समय में भी देखने को मिलने वाले हैं, ऐसी ऑलरेडी साइंटिस्ट रिसर्चर्स ने चेतावनी दे रखी है, राइट। और ऑलरेडी कोरोना वायरस एक बिगेस्ट एग्जांपल है आप सभी लोगों के सामने, तो इसलिए सरकार ये इनिशिएटिव लेकर आई है, राइट। और चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन को पूरी इंफॉर्मेशन देनी होगी 30 दिन के अंदर अंदर उन एनिमल्स के बारे में, उन स्पीसीज के बारे में जिन लोगों ने उस स्पीसीज को अपने पास रखा है। अब कौन सी स्पीसीज होगी ये? तो CITES ने एग्जॉटिक लाइव स्पीसीज की एक लिस्ट तैयार करी हुई है अपेंडिसेस 1, 2 और 3 के अंदर। तो CITES की इस लिस्ट में जो भी स्पीसीज मौजूद है एग्जॉटिक लाइव स्पीसीज, राइट, तो उ-, वो अगर स्पीसीज किसी भी इंडिविजुअल के पास है तो उनको जो है वो फिर बताना पड़ेगा, राइट, इसके बारे में। बट हालांकि आपको एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से बस सिर्फ ये वाली चीज समझ में आनी चाहिए कि एग्जॉटिक स्पीसीज कौन सी होती हैं और क्यों सरकार जो है वो इस प्रकार से एग्जॉटिक स्पीसीज, अ, की इंफॉर्मेशन जो है वो मांग रही है लोगों से, राइट। तो वो मैंने आपको बता ही दिया कि सरकार जो है वो समय रहते एक्शन ले सके अगर कभी भी ज़ूनोटिक डिजीज के फैलने का खतरा होता है तो किसी एनिमल के कारण, राइट। क्योंकि ज़ूनोटिक डिजीज तो वही डिजीज होती है जो एनिमल से फैलती है। ह्यूमन और एनिमल का जब हम लोग को एक रिलेशन देखने को मिलता है तब उस बीच क्या होता है कि वो डिजीज जो है वो ट्रांसफर होती है एनिमल से ह्यूमन में, राइट, फिर वो तेजी से फैलने लगती है। तो ये वाली चीज है। और एक और चीज याद रखना, Indian wild life protection act 1972 के अंडर मौजूद जो स्पीसीज है वो एग्जॉटिक लाइव स्पीसीज की लिस्ट में नहीं आती है, राइट। तो ये वाली चीज भी आपको पता होनी चाहिए। और इसमें कुछ एग्जॉटिक बर्ड्स हम लोग को देखने को मिलती है, एमनेस्टी स्कीम के तहत उसको एक्सक्लूड किया गया, हटाया गया है, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिल रही है। गाइस यहां पर बात हो रही है जेमिनिड्स के बारे में। तो जेमिनिड्स जो है वो क्या है? तो ये मीटियोर शावर हम लोग को देखने को मिलता है। ऐसा आप आसमान में जब देखते हैं तो इस प्रकार का इंसिडेंस आपको दिखाई देता है। जैसे कि आपने जनरली टूटता तारा देखा होगा आसमान में, मैंने एक बार जो है वो देखा था बहुत पहले टूटता तारा, बट वो एक्चुअली में तारा होता नहीं, स्टार वगैरह नहीं होता, वो वो बेसिकली कॉमेट होता है या मीटेरॉइड्स जिसको अपन बोलते हैं, राइट, जो कि ऊपर आसमान में इस प्रकार का इफेक्ट दिखाता है। वो बेसिकली डस्ट पार्टिकल्स होते हैं या फिर कुछ रॉकी पार्टिकल्स हम लोग को देखने को मिलते हैं जो स्पेस से धरती की तरफ आते हैं और फिर धरती के एटमॉस्फेयर में आकर वो बर्न हो जाते हैं, राइट, उसमें आग लग जाती है। जब उसमें आग लगती है तब हमें देखने को मिलता है कि इस प्रकार का इफेक्ट जो है वो नजर आता है उसका, राइट। बट ये जेमिनिड की यहां पर बात हो रही है, तो जेमिनिड जो है ये कॉमेट का हिस्सा नहीं है, याद रखिएगा। जेमिनिड जो है ये एक एस्टेरॉइड का हिस्सा है और एस्टेरॉइड जो है वो है टाइथन एस्टेरॉइड।
और कहा जाता है कि ये वाला जो एस्टेरॉइड है, बट बिफोर दैट एस्टेरॉइड क्या होता है ये तो पता है ना आपको कि स्पेस में जो बड़े-बड़े पत्थर चट्टान जो हम लोग को देखने को मिलती है बड़ी-बड़ी, वो एस्टेरॉइड होती है। तो एस्टेरॉइड की बेल्ट होती है, तो उसमें सबसे बड़ा एस्टेरॉइड जो है वो ये पाइथन ही हम लोग को देखने को मिलता है जो स्पेस में घूम रहा होता है, राइट। तो ये चीज यहां पर बताई गई है कि ये जो, अ, जेमिनिड मीटियोर शावर जब होती है तब उसमें जो पार्ट्स जो निकलते हैं और जो धरती की तरफ आते हैं, धरती के एटमॉस्फेयर में आते हैं, वो पाइथन एस्टेरॉइड के पार्ट्स हम लोग को देखने को मिलते हैं, राइट। और इस प्रकार का आसमान में ऐसा शाइनिंग इफेक्ट जो है वो नजर आता है, ऐसा लगता है कि, अ, लाइट्स वगैरह की बारिश हो रही है, राइट। तो ऐसे आसमान में देखो तो, तो अभी ये दिखाई दिया है December 4 से लेकर December 20 के बीच में काफी भारी मात्रा में दिखाई दिया है। और इसी समय पर हम लोग को सूर्य ग्रहण भी देखने को मिला था। अगर शायद मैं गलत नहीं हूं तो 19 December को था शायद सूर्य ग्रहण, राइट। अगर मैं गलत हूं तो मुझे करेक्ट कर देना। बाकी सूर्य ग्रहण के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। और ये इसी समय पर जो सूर्य ग्रहण हुआ था तो उसके कारण ऑलरेडी स्काई जो था वो डार्क था, और उस बीच जब ये मीटियोर शावर जब हुई थी तो और भी अच्छा जो है वो, अ, मतलब विजुअल जो है वो काफी अच्छे दिखाई दे रहे थे, राइट। तो ये चीज है जिसके बारे में आपको एक जानकारी होनी चाहिए। हालांकि इस टॉपिक को काफी डिटेल में मैंने आपको रेगुलर civil services के लेक्चर में पढ़ाया हुआ है, ब-, बट अगर आपको इसके बारे में डिटेल में जानना है तो उस पर एक अलग से वीडियो है, तो आप देख लीजिएगा। अगर नहीं मिले वीडियो तो मुझसे मांग लेना, मैं बता दूंगा, राइट, लिंक वगैरह दे दूंगा आपको। बाकी जेमिनिड के बारे में आपको वन डे एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से सिर्फ यही पता होना चाहिए कि एक मीटियोर शावर ये हमें देखने को मिला था, राइट, इस प्रकार की। आगे की बात करें, आईएनएस विराट की बात हो रही है यहाँ पर। आईएनएस विराट को जो है वो अभी रिसेंटली उसके, उसको अलग किया गया है, उसके टुकड़े जो है वो किए गए हैं आईएनएस विराट के, और ये गुजरात के अंदर हम लोग को एलांग शिप ब्रेकिंग यार्ड देखने को मिलता है, वहां पर किए गए हैं। आईएनएस विराट जो है गाइस उसको हम लोगों ने डीकमीशन कर दिया था, यानी कि हम, हमारी नेवी में, अ, उसको हम लोगों ने अब कंटिन्यू नहीं रखा है, डिसकंटिन्यू कर दिया था नेवी से, राइट, क्योंकि उसका मेंटेनेंस का खर्चा जो है वो काफी ज्यादा हो रहा था, उसको चलाने का, उसको ऑपरेट करने का खर्चा काफी ज्यादा था, तो इसके चलते हमने आईएनएस विराट को जो है वो रिटायर कर दिया था, राइट, डीकमीशन कर दिया था। उसके बाद फिर अभी उसके पार्ट्स को तोड़ा गया, दैट, दैट्स वाई ये टॉपिक news में था। ऑपरेशन जुपिटर और ऑपरेशन पराक्रम में ये इसने पार्टिसिपेट किया, इसलिए जाना जाता है। ऑपरेशन जुपिटर की बात करें तो आईएनएस विराट जो है वो भेजा गया था श्रीलंका में, वहां पर ये पीस कीपिंग ऑपरेशन जो है वो कंडक्ट कर रहा था, राइट। तो ये चीज है जिसके बारे में आपको बस बेसिक जानकारी आईएनएस विराट से रिलेटेड होनी चाहिए कि इसको अब हमने रिटायर कर दिया, अब हमारी इंडियन नेवी में ये शामिल नहीं है और अभी इसको, इसके पार्ट्स वगैरह निकाले गए हैं, थोड़ा अलग अलग किया गया है इसको, राइट। इसके अलावा बात हो रही है मियावाकी एफॉरेस्टेशन मेथड के बारे में। तो ये मेथड कौन सा एफॉरेस्टेशन मेथड है? एफॉरेस्टेशन का मतलब क्या होता है? जब प्लांट्स वगैरह हम लोग लगाते हैं, राइट, तो वो एफॉरेस्टेशन होता है। तो मियावाकी एफॉरेस्टेशन मेथड है और ये मेथड जो है वो केरला फॉरेस्ट डिपार्टमेंट अडॉप्ट कर रही है और ये मियावाकी एफॉरेस्टेशन मेथड जो है वो जापान का हमें देखने को मिलता है कि एक छोटे से एरिया पर प्लांटिंग वगैरह जो है वो की जाती है। और कहा जाता है कि अगर छोटे-छोटे से एरिया पर अगर हम लोग कुछ-कुछ समय पर प्लांटिंग्स अगर करते रहें, यानी कि एक टाइम डिसाइड कर लें कि इतने इतने पीरियड में छोटे से एरिया पर, अ, जो है वो प्लांटिंग होगी, प्लांट्स वगैरह लगाई जाएंगे, तो एक समय के बाद वो जो पूरा एरिया है वो जंगल बन जाएगा। तो इस प्रकार की, अ, जो है मेथड जो है वो हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो मियावाकी एफॉरेस्टेशन मेथड जापान से आया है और ये जो मेथड है इसको अभी केरला फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने अडॉप्ट किया है कि वो गवर्नमेंट स्कूल, ऑफिसेस और वेस्ट लैंड जो हम लोग को देखने को मिलते हैं वहां पर एफॉरेस्टेशन का ये मेथड जो है वो अप्लाई किया जाएगा, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिली। नेशनल डिफेंस ऑथोराइजेशन एक्ट 2020 की बात हो रही है, तो यूनाइटेड स्टेट्स के सेनेट ने, जैसे कि जैसे हमारी पार्लियामेंट होती है ना, वैसे यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर सेनेट हम लोग को देखने को मिलती है, तो उसने 740.5 बिलियन यूएस डॉलर का national defence authorisation act pass किया है, तो इसलिए ये टॉपिक news में था। 2.2 बिलियन यूएस डॉलर जो है वो लगाए गए हैं पैसिफिक डिटरेंस इनिशिएटिव के लिए, क्योंकि ये जो पैसा इसमें जो लगाया जा रहा है वो यूनाइटेड स्टेट्स अपनी मिलिट्री की शिप को बनाएगा, वेरियस प्रोजेक्ट्स कंस्ट्रक्ट करेगा, एयरक्राफ्ट्स बनाएगा, न्यूक्लियर वेपन्स बनाएगा और भी दूसरी नेशनल सिक्योरिटी इनिशिएटिव जो है ये इस पैसों से शुरू करने वाला है, राइट। और स्पेशली इंडो पैसिफिक रीजन पर यूनाइटेड स्टेट्स की जो फोर्सेस हैं, जो नेवल फोर्स हो गई या एयर फोर्स हो गई उसकी, तो वो यहां पर आ सके और यहां पर वेरियस ऑपरेशन कंडक्ट कर सके, तो इस पर ये काम कर रहा है। तो ये बेसिकली अमेरिका की डिटरेंस पॉलिसी के तौर पर हम लोग को देखने को मिल रहा है, ये वाला इसका नया कानून अमेरिका के अंदर जिस पर ये अब खर्चा करेगा डिफेंस पर, तो ये चीज हमें सामने नजर आई, तो इसका भी एक बेसिक आपको आइडिया होना चाहिए। UNESCO prize on creative economy की यहां पर बात हो रही है, तो ये प्राइज है, एक अवार्ड है, हम लोग को देखने को मिल रहा है। यूनेस्को ने इसको लॉन्च किया है, ये एक इंटरनेशनल अवार्ड है, इंटरनेशनल प्राइज है। किस फील्ड में दिया जाता है? क्रिएटिव इकोनॉमी की फील्ड में। जो भी इंडिविजुअल इकोनॉमी की फील्ड में कुछ क्रिएटिव लेकर आते हैं, कोई अपना नया इनोवेटिव क्रिएशन सा, सामने लेकर आते हैं, तो उनको पहचान कर, उनको आइडेंटिफाई करके ये अवार्ड दिया जाता है। और ये अवार्ड जो है ये बताया गया है कि बंगा बंधु शेख मुजीबुर रहमान, इनके नाम पर ये अवार्ड हमें देखने को मिलता है, राइट। ये इंटरनेशनल प्राइज है, इंटरनेशनल अवार्ड है। नवंबर 2021 में ये अवार्ड जो है वो लॉन्च हुआ है, तो ये चीज हमें देखने को मिल रही है। और 2021 को कहा गया है international year of creative economy for sustainable development, तो ये चीज जो है वो यूनेस्को ने कही है, ठीक है। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। प्रोजेक्ट 17 ए, इसके अंदर हम लोग को हिमगिरी देखने को मिल रही है, बट बिफोर दैट प्रोजेक्ट 17 ए जो है वो किससे रिलेटेड है? तो प्रोजेक्ट 17 ए के तहत तीन शिप्स जो है वो बनाई जा रही हैं Garden Reach Ship Builders and Engineers के द्वारा, जीआरएसई के द्वारा तीन शिप्स बनाई जा रही है, जिनमें से पहली शिप जो है ये हिमगिरी हम लोग को देखने को मिल रही है, जो कि इंडियन नेवी में ये शिप शामिल होगी। और ये जो शिप है गाइस, ये पहली शिप, इसके अंदर काफी एडवांस सेंसर्स हैं, इंडिया में ही बनाए गए वेपन्स इसमें हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, गैस टरबाइन प्रोपल्शन इसमें हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो काफी एडवांस ये शिप है जिसको बनाया गया है, और तीन ऐसी शिप जो है वो तैयार की जा रही है, बनाई जा रही है, जिनमें से एक ये हम लोग को हिमगिरी देखने को मिल रही है। तो ये आपको एक फैक्ट पता होना चाहिए।
डायरेक्टली क्वेश्चन कमेटी से रिलेटेड आते हैं कि ये फलाना कमेटी किससे एसोसिएटेड है, तो केवी कामत कमेटी आरबीआई किससे एसोसिएटेड है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 5 मेंबर की एक्सपर्ट कमेटी बनाई थी जिसको हेड किया था केवी कामत जी ने, और ये केवी कामत हैं और ये फॉर्मर सीईओ रह चुके हैं आईसीआईसीआई बैंक के, राइट। और आरबीआई का हम लोग को TLTRO targeted long term repo operation scheme देखने को मिलती है, और इस स्कीम के तहत बताया जा रहा है कि 26 स्ट्रेस सेक्टर को जो है वो आइडेंटिफाई किया हुआ है और वहां पर मदद करने की बात की है। देखो अभी कोरोना वायरस के समय पर लॉकडाउन जो हमें देखने को मिला उसके कारण काफी सारे बिजनेसेस हैम्पर हो गए थे, अलग-अलग सेक्टर में परेशानियां, ऑलमोस्ट सभी सेक्टर्स में परेशानियां हमें देखने को मिल रही है। तो जो ऐसे वल्नरेबल सेक्टर्स हैं जहां पर जिनको ठीक करना बहुत जरूरी है, जहां पर हम लोग को, अ, micro small and medium enterprises जैसे एक सेक्टर हो गया, और वैसे ही क्योंकि आप जानते हैं कि माइक्रो और स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस के अंदर हमें देखने को मिलता है कि ज्यादातर, अ, जो है वो, अ, लोग जो है वो कम इनकम वाले हम लोग को देखने को मिलते हैं हमारी कंट्री के, तो उनको हमें रिवाइव करना जरूरी है, फोकस उनके ऊपर डालना जरूरी है। अ, मतलब जो पॉपुलेशन जो है, अ, जो जहां, जो कि काफी कम जिनकी अर्निंग है और जिनकी अर्निंग जो है वो काफी कम रहती है, तो आप जानते हैं गाइस कि उसमें सबसे बड़ी दिक्कत क्या होती है कि अगर उनकी अर्निंग छिन जाए तो उनके बेसिक नीड्स भी फुलफिल करना उनके लिए मुसीबत हो जाती है, राइट। तो इसलिए यहां पर केवी कामत कमेटी ने बहुत कुछ चीजों को एनालाइज करने के बाद, अ, कुछ सेक्टर जो है वो आइडेंटिफाई किए हैं जिन पर फोकस किया जा रहा है कि इन सेक्टर को जल्दी से जल्दी रिवाइव करना है। तो ऐसे 26 सेक्टर जो है वो बताए जा रहे हैं, अ, जिसको आइडेंटिफाई किया गया है, राइट, स्ट्रेस सेक्टर को। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिली है। तो केवी कामत बस बेसिकली याद रखना कि आरबीआई की एक कमेटी है जो कि स्ट्रेस सेक्टर को रिवाइव करने से रिलेटेड ये कमेटी हमें देखने को मिली है। अब इंडिया की पहली मैरीटाइम थिएटर कमांड की यहां पर बात हो रही है, और ये बेसिकली चाइना जो है वो इंडियन ओशन क्षेत्र पर काफी ज्यादा तेजी से एक्सपेंड कर रहा है। चाइना की मूवमेंट हम लोग को इंडियन ओशन रीजन पर देखने को मिल रही है। जैसे कि आप जानते हैं चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, वन बेल्ट वन रोड के नाम से ये जाना जाता है। इसके तहत इसने श्रीलंका के हम्बनतोता पोर्ट के अंदर इसने काम करना शुरू कर लिया, क्योंकि श्रीलंका का हम्बनतोता पोर्ट जो है वो अब चाइना के अंडर चला गया, चाइना के कंट्रोल में चला गया पूरी तरह से, तो वहां पर वो बेसिकली काम कर रही है। इसके अलावा, अ, वो, अ, जैसे कि अगर बात करें पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान के अंदर हमें देखने को मिलता है ये पोर्ट है चाबहार पोर्ट, राइट। तो वो चाइना ने जो है वो बनाया है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के तहत, राइट। तो इसके तहत क्या, क्या हो रहा है, हम लोग को क्या चीज देखने को मिल रही है कि ये इस क्षेत्र पर, इंडियन ओशन रीजन पर अपना बहुत ज्यादा मूवमेंट कर रहा है। इंडियन ओशन क्षेत्र पर इसका प्रेजेंस हम लोग को बहुत ज्यादा देखने को मिल रहा है। उसको काउंटर करने के लिए हम लोगों ने इंडिया का पहला मैरीटाइम थिएटर कमांड जो है वो लाया है। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। और इसको 2021 में लॉन्च किया जा रहा है और बताया जा रहा है कि जो हमारी जो कोस्ट लाइन है 7516 किलोमीटर की, उस पर यह निगरानी रखेगा ये कमांड, ये, ये फोर्स आप कह सकते हैं, राइट। और ये वेस्टर्न नेव-, नेवल कमांड जो है हमारी, और इसके अलावा जो tri services Andaman and Nicobar command की देखने को मिलती है, ईस्टर्न नेवल कमांड जो हमें देखने को मिलती है, उसके अलावा सदर्न एयर कमांड जो हमें देखने को मिलती है। तो इसी में ही ये हम लोग को एमटीसी भी देखने को मिल रही है, मैरीटाइम थिएटर कमांड।
राइट। तो ये बेसिकली निगरानी रखेगी हमारी पूरी कोस्टल क्षेत्र पर कि जिससे कि किसी प्रकार का चाइना का प्रेजेंस जो है वो हमारी इंडियन ओशन क्षेत्र पर ज्यादा ना हो, तो उसको हम लोग काउंटर कर सकेंगे, राइट। तो ये चीज है। शक्ति क्रिमिनल लॉ एक्ट 2020, ये पूछा जा सकता है कि किस राज्य ने लॉन्च किया है, तो महाराष्ट्र आप लोग को याद रखना है। महाराष्ट्र सरकार ने Maharashtra Shakti criminal law Maharashtra amendment act 2020 launch किया है। ये जो कानून है गाइस, ये किस पर्पस के लिए हमें देखने को मिल रहा है, तो जो बच्चे हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, महिला और बच्चों को बेसिकली प्रोटेक्ट करने का ये कानून है कि जो एक तो सेक्सुअल ऑफेंस जो होते हैं महिला और बच्चों के अगेंस्ट, तो उस, उसको प्रोटेक्ट करेगा ये, राइट। और ये बेसिकली आंध्र प्रदेश के अंदर दिशा एक्ट है, उसी के आधार पर यह बनाया गया है। दिशा एक्ट आंध्र प्रदेश के अंदर 2019 में पास हुआ था। तो याद रखना दिशा एक्ट किसका है, आंध्र प्रदेश का है, और महाराष्ट्र के अंदर शक्ति क्रिमिनल लॉ हमें देखने को मिल रहा है, राइट। तो ये बेसिकली महिलाओं और बच्चों को प्रोटेक्ट करने से रिलेटेड है, किस चीज से प्रोटेक्ट करने से रिलेटेड, सेक्सुअल ऑफेंस से प्रोटेक्ट करने से रिलेटेड है, राइट। इसके अलावा अम्मा मिनी कोविड 19 क्लिनिक, तो ये तमिलनाडु की हम लोग को देखने को मिल रही है, जो चीफ मिनिस्टर है उन्होंने उद्घाटन किया इसका। बताया जा रहा है कि 2000 अम्मा मिनी कोविड 19 क्लिनिक जो है वो तमिलनाडु में ओपन की जा रही है। तो देखो क्लिनिक है ये, क्लिनिक के नाम से हम लोग को तुरंत क्लिक होता है कि यहाँ पर मतलब हम लोग को हेल्थ केयर फैसिलिटी जो है वो प्रोवाइड की जाएगी। तो ऐसी ये मिनी हेल्थ केयर फैसिलिटी हमें देखने को मिल रही है। ऐसे 2000 फैसिलिटी जो है वो शुरू की गई है, जिसके चलते तमिलनाडु के अंदर जो क्षेत्र, जो एरिया जहां पर सबसे ज्यादा केसेस हम लोग को देखने को मिलते हैं कोरोना वायरस में, वहां पर ये क्लिनिक जो है वो ओपन करवाई जा रही है टारगेटेड एरियाज पे, राइट। क्योंकि तमिलनाडु हमारी कंट्री में एक ऐसी स्टेट है जहां पर सबसे ज्यादा केसेस हम लोग को कोरोना वायरस के देखने को मिलते हैं। 8 लाख से भी ज्यादा केस तमिलनाडु के अंदर कोरोना वायरस के बताए जा रहे हैं, रिकॉर्ड किए गए हैं। और हर एक अम्मा क्लिनिक के अंदर हमें देखने को मिलेगा कि एक डॉक्टर होंगे, एक असिस्टेंट होंगे और एक नर्स हमें देखने को मिलेंगी, राइट। और जो कि पब्लिक कंसल्टेशन पर्पस के लिए होंगी और बेसिक इन्वेस्टिगेशन पर्पस के लिए, राइट। तो ये चीज है, याद रखिएगा, तमिलनाडु में ये चीज शुरू हुई है, अम्मा मिनी, अम्मा मिनी कोविड 19 क्लिनिक, राइट। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। अब बात हो रही है काटसा के बारे में। काटसा क्या है? Countering America's advisories through sanction act, CAATSA. तो देखिएगा इसको आसान भाषा में मैं आपको समझाता हूं। अमेरिका ने क्या किया हुआ है, अमेरिका ने तीन कंट्रीज के ऊपर टारगेट किया है, रशिया, ईरान और नॉर्थ कोरिया। अमेरिका ने कहा है कि इन तीन कंट्रीज से अगर कोई भी दूसरी कंट्री अगर किसी भी प्रकार के प्रोडक्ट्स परचेस करती है, स्पेशली डिफेंस से रिलेटेड, और ऐसे प्रोडक्ट्स जो कि यूनाइटेड स्टेट्स नहीं चाह रही है कि कोई भी कंट्री जो है वो इन तीन कंट्री से परचेस करे, तो जो भी कंट्री परचेस करेगी उनके खिलाफ भी यूनाइटेड स्टेट्स कार्रवाई करेगी, उनके ऊपर भी सैंक्शन लगा देगी। अभी क्या हुआ है, यूनाइटेड स्टेट्स ने टर्की के ऊपर सैंक्शन लगाया है। टर्की ने क्या किया है, टर्की ने ये रशिया से S four hundred surface to air defence missile system purchase किया है, राइट। और ये जो surface to air missile defence system है ये काफी स्ट्रांग है और काफी शानदार है। और ये surface to air defence missile system का काम क्या होता है, आसान भाषा में मैं आपको समझाता हूं। जैसे कि किसी कंट्री के ऊपर अगर कोई मिसाइल आ रही है, यानी कि उस पर अटैक करने किसी कंट्री के ऊपर, तो ये मिसाइल सिस्टम जो है वो लॉन्च हो जाता है और हवा में ही आने वाली जो एनिमी मिसाइल होती है उसको ब्लास्ट कर देता है, राइट। या फिर कोई भी जैसे एयरक्राफ्ट हो गया तो एयरक्राफ्ट पर टारगेट लगाकर उसको ब्लास्ट किया जा सकता है। और काफी पावरफुल ये सिस्टम है जो रशिया ने बनाया हुआ है। हालांकि यूनाइटेड स्टेट्स के पास भी ऐसा सिस्टम है जिसको थार्ड के नाम से जानते हैं, थार्ड, राइट, वो यूनाइटेड स्टेट्स का सिस्टम है। बट अभी कोई भी कंट्री यूनाइटेड स्टेट्स के सिस्टम्स को खरीद नहीं रही है, सभी लोग जो है वो रशिया के सिस्टम को खरीद रही हैं, इंक्लूडिंग इंडिया ऑल्सो। हमने भी एस फोर हंड्रेड की डील की हुई है रशिया के साथ, राइट, क्योंकि ये सिस्टम काफी ज्यादा अच्छा है। तो अब टर्की के ऊपर जब यूनाइटेड स्टेट्स ने सैंक्शन लगा दिया, इसका मतलब क्या हुआ, यूनाइटेड स्टेट्स ने अब लिमिटेशन लगा दी, यूनाइटेड स्टेट्स टर्की के साथ किसी प्रकार की डील नहीं करेगा। टर्की को अगर यूनाइटेड स्टेट्स से कोई भी वेपन्स वगैरह चाहिए होंगे, कोई भी स्ट्रेटेजिक मतलब उसके साथ पार्टनरशिप करनी होगी यूनाइटेड स्टेट्स के साथ टर्की को, तो यूनाइटेड स्टेट्स इसके साथ पार्टनरशिप नहीं करेगा। इवन इंटरनेशनल फोरम में भी टर्की के अपोजिट, अपोजिट में जो है वो, या फिर उसके अगेंस्ट जो है वो यूनाइटेड स्टेट्स लड़ेगा, काम करेगा या तो, राइट। तो ऐसी चीज हमें देखने को मिल रही है। और सेम चीज इसको देखते हुए कि यूनाइटेड स्टेट्स ने टर्की के ऊपर सैंक्शन इंपोज कर दी है एस फोर हंड्रेड की डील को लेकर, तो हमें भी डर है कि यूनाइटेड स्टेट्स हमारे ऊपर भी एस फोर हंड्रेड की डील को लेकर सैंक्शन इंपोज कर सकती है, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो ये वाली चीज आपको पता होनी चाहिए थोड़ी सी इसके बारे में। और बाकी एस फोर हंड्रेड के बारे में मैंने आपको बता ही दिया, एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम है ये। डिफेंस मिसाइल सिस्टम नाम से ध्यान में आना चाहिए कि अगर सामने वाली कंट्री की टेरिटरी में कोई मिसाइल आ रही होगी तो ये सिस्टम एक्टिवेट हो जाएगा और हवा में ही उस मिसाइल को ब्लास्ट कर देगा। और 380 किलोमीटर की इसकी रेंज है, बहुत लंबी रेंज है इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम की। और काटसा इंडिया और यूएसए के रिलेशनशिप को भी जो है वो खत्म करेगा या फिर उसके ऊपर दरार लेकर आ जाएगा, क्योंकि मैंने आपको समझा ही दिया कि एस फोर हंड्रेड हम भी परचेस करने वाले हैं, तो हमारे ऊपर भी हो सकता है कि यूनाइटेड स्टेट्स सैंक्शन लगा दे, बट हम लोग नेगोशिएशन कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं यूनाइटेड स्टेट्स के साथ इस चीज को लेकर। ब्रांड इंडिया मिशन की अब बात हो रही है। ब्रांड इंडिया मिशन किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ब्रांड इंडिया मिशन जो है वो लॉन्च किया है। किस पर्पस के लिए लॉन्च किया है? कि हमारी कंट्री के अंदर वेरियस प्रोडक्ट्स की क्वालिटी के ऊपर अब हम, अब हम लोग काम करेंगे। तो देखिए सबसे जरूरी चीज बताऊं क्या होती है एक्सपोर्ट में, कि जब भी, भी कोई प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट किया जाता है और स्पेशली डेवलप्ड कंट्री, डेवलप्ड कंट्री में अगर कोई भी प्रोडक्ट आता है, इंपोर्ट होता है, तो सबसे पहले उनके जो कस्टम अथॉरिटीज होती है वो प्रोडक्ट को चेक करती है कि प्रोडक्ट की क्वालिटी क्या है। अगर प्रोडक्ट की क्वालिटी जो हुई वो सब स्टैंडर्ड की हुई, खराब हुई, तो वो प्रोडक्ट को अपनी मार्केट में या फिर अपनी कंट्री के अंदर अलाउ नहीं करते हैं, राइट। तो हम लोग भी अब ये कर रहे हैं कि हमारे प्रोडक्ट्स की क्वालिटी को इंप्रूव करें, हमारे प्रोडक्ट को एक ब्रांड के तौर पर बनाएं जो कि वर्ल्ड लेवल पर जो है वो हमारा प्रोडक्ट जो है, इंडिया मेड प्रोडक्ट जो है वो जाना जाए क्वालिटी के मामले में, और हर एक डेवलप कंट्री के अंदर वो प्रोडक्ट जो है वो जा सके। क्योंकि प्रोडक्ट जो है वो, मतलब डेवलप कंट्री के अंदर जो सब स्टैंडर्ड्स के प्रोडक्ट जो होते हैं उनको डेवलप कंट्री के अंदर इंपोर्ट कराना मुश्किल होता है, राइट, ना के बराबर ही एक प्रकार से होता है, क्योंकि वो अलाउ नहीं करते हैं कि किसी प्रकार के सब स्टैंडर्ड के प्रोडक्ट जो है वो उनकी कंट्री में जाए। क्योंकि देखो अब अगर सब स्टैंडर्ड प्रोडक्ट उनकी कंट्री में जाएंगे, जैसे कि फॉर एग्जांपल, मतलब एक ऐसी एग्जांपल लेते हैं सिंपल सा, कि मान के चलो आप कि कोई भी जैसे कोई खाने का प्रोडक्ट है, ठीक है, जैसे कि घी, घी ले लेते हैं, ठीक है। अब डेवलप कंट्री के अंदर घी भेजा जा रहा है, अब अगर वो नकली घी हुआ तो वो डेवलप कंट्री नहीं उसको अलाउ करेंगी, क्योंकि डेवलप कंट्री के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है, वो बहुत सारी चीजें को ख्याल रखते हैं, जैसे कि खराब घी खाएंगे अगर वहां के सिटीजन्स तो वो बीमार पड़ जाएंगे, तो ये सब ख्याल भी डेवलप कंट्री के अंदर रखा जाता है अपने सिटीजन्स के लिए, तो इसलिए वो ऐसे सब स्टैंडर्ड वाले प्रोडक्ट अलाउ नहीं करते। तो हम लोग क्या सोच, कोशिश कर रहे हैं कि हमारा एक्सपोर्ट को जो है वो हम लोग बढ़ाएंगे, और ये तब पॉसिबल होगा जब हम लोग, आ, इंडिया के अंदर जो प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर करें, जिस प्रोडक्ट का प्रोडक्शन करें, तो वो क्वालिटी प्रोडक्ट होना चाहिए। तो इसको लेकर ये ब्रांड इंडिया मिशन हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। काफी सिंपल सी चीज और बट काफी इंपॉर्टेंट है ये एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से। और ministry of commerce and industry ने ये पायलट बेसिस पर इस मिशन को, इस प्रोजेक्ट को जो है वो शुरू किया है। और बिल्कुल स्विट्जरलैंड, यूनाइटेड स्टेट्स, जर्मनी और फ्रांस जैसी कंट्री में ऐसा प्रोजेक्ट हम लोग को देखने को मिलता ही है, क्योंकि वो क्वालिटी पर ज्यादा फोकस करती है दूसरी कंट्रीज वगैरह। हम लोग भी जो है वो अब इस डायरेक्शन पे काम कर रहे हैं। Public health surveillance in India की बात हो रही है। नीति आयोग ने अभी एक रिसेंटली व्हाइट पेपर रिलीज किया है जिसका नाम है vision 2035 public health surveillance in India. हम लोग हमारे हेल्थ केयर सिस्टम के अंदर जो तीन टीयर्स हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी, उसको आयुष्मान भारत स्कीम के अंडर जो है वो शामिल कर रहे हैं। आयुष्मान भारत स्कीम के बारे में आपको जानते ही होंगे गाइस, जन आरोग्य योजना के नाम से भी जिसको अपन जानते हैं आयुष्मान भारत स्कीम, राइट। तो जिसके तहत जो लोग हैं उनको मतलब सहायता प्रोवाइड की जा रही है। इवन 50 लाख से ज्यादा लोग जो है उनको फायदा मिल रहा है आयुष्मान भारत स्कीम के तहत। उनका फ्री में जो है वो इलाज हो रहा है। एक फैमिली के लिए 5 लाख रुपए एक साल के लिए उनका इंश्योरेंस हम लोग को देखने को मिल रहा है। पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर दोनों में ही इलाज हो रहा है, राइट, गरीबों का। तो ये चीज हम लोग को आयुष्मान भारत स्कीम के तहत देखने को मिलती है। तो यही चीज बताई जा रही है कि व्हाइट पेपर जो विजन 2035 का है, तो उसमें यही चीज मेंशन्ड है कि हमें हमारे हेल्थ सिस्टम को जो है वो स्ट्रेंथन करना है और भी ज्यादा मजबूत जो है वो बनाना है, और हर एक लोग जो है उन तक हेल्थ केयर फैसिलिटी जो है वो उन तक मिल सके, एक्सेस जो है वो हेल्थ केयर फैसिलिटी का उन तक मिल सके, इस पर हम लोग काम कर रहे हैं, फोकस कर रहे हैं। अब देखिए, गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना ने रिसेंटली डिक्लेयर किया है अपने फाइबर ग्रिड प्रोजेक्ट को as a vital public purpose project, यानी कि ऐसा प्रोजेक्ट जो कि पब्लिक के लिए ही है, राइट। फाइबर ग्रिड प्रोजेक्ट, ये फाइबर ग्रिड प्रोजेक्ट जो है वो 2017 में लेकर आई थी तेलंगाना गवर्नमेंट, तेलंगाना सरकार। ये फोकस कर रही थी कि तेलंगाना के अंदर हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्टिविटी जो है वो आ सके। तो ये फाइबर ग्रिड प्रोजेक्ट है, फाइबर लाइन के थ्रू ये हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्शन जो है वो तेलंगाना के बहुत सारे एरियाज तक जो है वो, यानी कि मैक्सिमम एरियाज तक पहुंचाने पर फोकस किया था इस प्रोजेक्ट ने, राइट, जिस, जिसके तहत हेल्थ केयर फैसिलिटी और एजुकेशन में इंप्रूवमेंट हो सके तेलंगाना के अंदर, राइट। और इन्होंने मेनली फोकस क्या किया था कि जिस समय मिशन भागीरथ के तहत जो पीने के पानी की लाइन जो बिछाई जा रही थी, तो इन्होंने क्या सोचा कि पीने की लाइन जो पीने के पानी की जो लाइन बिछाई जा रही है, पाइपलाइंस वगैरह, उसी यानी कि खुदाई में ही, यानी कि जो खुदाई हो रही है तो वही उसी समय ही जो है ये फाइबर ग्रिड जो है वो बिछा दी जाए, क्योंकि डबल डबल खुदाई का खर्चा जो है वो फिर बच जाएगा, क्योंकि जब भी जमीन की खुदाई होती है तो ऑब्वियसली बात है उसमें खर्चा तो लगता ही, लेबर्स वगैरह लगते हैं। तो मिशन भागीरथ के तहत जो खुदाई हो रही थी तो उसी समय ये लाइन जो है वो बिछा दी गई, फाइबर ग्रिड लाइन। तो एक ही साथ दो दो चीज हो गई कि जब खुदाई हुई है तो उसी के साथ पाइपलाइन के साथ ही साथ ये वाली चीज भी चल रही है, तो जिससे कि पैसा बच रहा है, बचा है। तो ऐसी चीज जो है वो उन्होंने करी थी, जिसके बारे में भी आप लोग को थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए। Y S R free crop insurance scheme बताइए किस सरकार ने अभी रिसेंटली रिलीज करी है? आंध्र प्रदेश सरकार ने, क्योंकि आंध्र प्रदेश के अंदर हम लोग को वाई एस आर देखने को मिलते हैं। वाई एस आर कौन है? आंध्र प्रदेश के chief minister Y S Jagan Mohan Reddy, right. Y S R के नाम से ये फेमस है। तो Y S R free crop insurance scheme जो है वो आंध्र प्रदेश की स्कीम हमें देखने को मिल रही है। यहां पर किसानों को फ्री में जो है वो क्रॉप इंश्योरेंस प्रोवाइड किया जा रहा है। उनके बैंक अकाउंट में बताया जा रहा है कि बारह हजार बावन करोड़ रुपए यहाँ पे आंध्र प्रदेश के किसानों के बैंक के अकाउंट में ट्रांसफर किए गए हैं। यानी कि हर एक किसान के अकाउंट में इतने पैसे नहीं किए हैं, मतलब टोटल, ठीक है। तो ये वाली चीज इसमें कंफ्यूज मत होना, नहीं तो बोलो कि सर हर एक किसान में, नहीं, मतलब टोटल किसान में। तो ये तो कॉमन सेंस है, वैसे तो आपने लगा ही लिया होगा, राइट। बाकी आगे की बात करें तो इससे बताया जा रहा है कि लगभग साढ़े नौ लाख किसानों का फायदा हुआ है इस फ्री क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम के तहत। ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट 2020 सामने नजर आ रही है, इसको किसके द्वारा रिलीज किया? अक्सर क्वेश्चन आता है कि ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट कौन सी, कौन सा ऑर्गेनाइजेशन या कौन सा इंस्टीट्यूट रिलीज करता है? यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, याद रखिएगा, ठीक है। तो इसके द्वारा रिलीज की गई है। इंडिया की क्या रैंक आई है याद रखना, 189 कंट्री में से इंडिया की रैंक 131 आई है। हम लोग जो है वो पीछे हुए हैं इस, इस साल, क्योंकि 2019 में इंडिया की रैंक 129 थी, इस बार 131 रैंक हमें देखने को मिल रही है। टॉप थ्री जो कंट्री है इस ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की रिपोर्ट में नॉर्वे, आयरलैंड और स्विट्जरलैंड हम लोग को देखने को मिल रही है, तो याद रखिएगा। आगे की बात करें, इंडिया एस्टेब्लिश कर रही है रीजनल क्लाइमेट सेंटर। कहां पर एस्टेब्लिश कर रही है? हिमालयन माउंटेन रीजन पर, हिमालयन माउंटेन क्षेत्र पर हम लोग एक रीजनल क्लाइमेट सेंटर जो है वो सेटअप कर रहे हैं। और इस क्लाइमेट सेंटर के तहत हम लोग को क्या फायदा होगा कि क्लाइमेट के बारे में इंफॉर्मेशन जो है वो प्रोवाइड करे, कराएगा ये वाला सेंटर, राइट। क्लाइमेट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन की हिमालय में बारिश कब हो रही है तो उसके बारे में जानकारी देगा, क्योंकि जो नॉर्थ वेस्टर्न हिमालय है हमारा, वहां पर सर्दियों के समय पर बहुत ज्यादा बारिश होती है और हिमालय के जो दूसरे पार्ट हैं वहां पर गर्मियों के समय पे या मानसून के समय पर बारिश हमें देखने को मिलती है, बट नॉर्थ वेस्टर्न क्षेत्र पर सर्दियों में बारिश होती है। क्यों बारिश होती है सर्दियों में? क्योंकि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस हमें देखने को मिलता है। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का टॉपिक भी, भी आगे आएगा, थोड़ी देर के बाद बताऊंगा, तो उसमें आपके थोड़े कंसेप्ट क्लियर कर दूंगा। हालांकि अभी कुछ दिनों पहले ही मैंने वेस्टर्न डिस्टर्बेंस वाले टॉपिक पर भी एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ था इसी चैनल पर अपने।
आगे की बात करें, सोलार विंड ओरियन हैक की यहां पर बात हो रही है। तो देखिए एक साइबर अटैक जो है वो हुआ है। यूनाइटेड स्टेट्स ने अभी एक इमरजेंसी इशू करी है जिसमें उन्होंने अपनी सभी फेडरल सिविलियन एजेंसीज को डायरेक्शन दिए हैं कि वो अपने solar wind Orion IT management tool को पावर डाउन कर दें, यानी कि शट डाउन कर दें, उसको रो, रोक दें। एक्चुअली में क्या हुआ है, जो हैकर है उसने जो अमेरिकन एजेंसी जो है वो जिस पर्टिकुलर टूल्स का इस्तेमाल करती है उसमें हैकर ने उस टूल के अपडेट पर, यानी कि काफी सारी एजेंसी जो है वो इस टूल का, आईटी टूल का जो है वो इस्तेमाल करती हैं, तो उसने जैसे सॉफ्टवेयर वगैरह अपडेट नहीं होते हमारी, जैसे मोबाइल फोन पे भी जो एप्लीकेशन वगैरह जो होती हैं वो अपडेट होती हैं, राइट, समय समय पर। तो हैकर ने क्या किया, वहां पर एक अपडेट छोड़ दिया, अपडेट में ही एक जो है वो वायरस छोड़ दिया, राइट, जिससे कि वो हैक कर सके उनके सिस्टम को, आ, मतलब फेडरल एजेंसीज के। तो इस इसकी जानकारी जो है वो यूनाइटेड स्टेट्स की इंटेलिजेंस एजेंसी को मिली और उसके तहत उन्होंने, वैसे तो काफी सारे जो एजेंसी है वो अफेक्ट भी हुई थी, वहां पर जो है वो दिक्कत आ गई थी वायरस के तहत, क्योंकि क्या होता है कि ये हैकर क्या करते हैं, वायरस छोड़कर जो उनका जो सिस्टम है उस पर अपने पूरा कंट्रोल रख लेते हैं, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिलती है, तो डेटाबेस वगैरह जो है वो पूरा हैकर के कंट्रोल में चला जाता है। तो ऐसा हो रहा था, तो जैसे ही एजेंसीज को पता लगा इसके बारे में, उन्होंने शटडाउन करवा दिए काफी सारी डिपार्टमेंट्स के जो अपडेट है उसको करने से मना कर दिया। पहले ही जो है वो चेतावनी दे दी थी उनको कि इसका अपडेट जो है वो मत करना, बट फिर भी काफी सारी एजेंसी ने अपडेट कर लिया था, जिसके तहत थोड़ा डेटा जो है वो यहाँ से लीक हुआ है, ऐसी खबरें आई हैं, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिल रही है। और cyber security and infrastructure security agency जो है यूनाइटेड स्टेट्स की, इसने इमरजेंसी डायरेक्टिव इशू करी है, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिली। और आईटी मैनेजमेंट टूल है ये सोलार विंड ओरियन, तो इसको हैक कर लिया है हैकर ने, और काफी सारी फेडरल एजेंसी में ये हमें देखने को मिलता है, राइट। तो हैकर ने एक मैलिशियस कोड जो है, जिसको मैं वायरस बोल रहा था, वो मैलिशियस कोड है, तो वो बेसिकली सॉफ्टवेयर के अपडेट में छोड़ दिया था, राइट। तो ये चीज हमें देखने को, और इसकी हैकिंग जो है वो मार्च 2020 से ही शुरू हो गई थी। अब बात हो रही है डाक पे के बारे में। तो देखिए हमारी जो आईपीपीबी है, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक, इसने लॉन्च करी है एक मोबाइल एप्लीकेशन। इस एप्लीकेशन की मदद से जो जो इंडिया पोस्ट के थ्रू जो है वो पैसे को ट्रांसफर किया जा सकेगा, रिसीव किया जा सकेगा। जैसे इंटरनेट बैंकिंग वाली एप्लीकेशन होती है ना, तो वैसे ये डाक डाक पे की हम लोग को एप्लीकेशन देखने को मिल रही है। यूपीआई वगैरह की भी फैसिलिटी इसमें शामिल है। तो ये बैंकिंग सर्विसेज जो है वो डिजिटली प्रोवाइड कराएगी मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू डाक पे, ठीक है। तो ये चीज आपको याद रखना है। डायरेक्टली आ सकता है डाक पे जो है वो आ, किसकी ये एप्लीकेशन है, तो आईपीपीबी की एप्लीकेशन है, आपको याद रखना है। अब बात हो रही है financial stability and development council की। तो नॉन स्टैट्यूटरी एपेक्स बॉडी के तौर पर ये हमें देखने को मिलती है और इसमें फाइनेंशियल रेगुलेटर्स हैं हमारी कंट्री के। तो देखो, हालांकि आपको इसके नाम से समझ में आ जाना चाहिए कि इस काउंसिल का काम क्या है। तो हमारी कंट्री में जो फाइनेंशियल इंस्टेबिलिटी जो होती है, राइट। जैसे कि अभी की स्थिति जो है वो फाइनेंशियल इंस्टेबिलिटी वाली स्थिति हमें देखने को मिल रही है। हमारे जो राज्यों राज्य जो है उनके ऊपर काफी ज्यादा कर्जा है, राइट, क्योंकि आज अभी के समय पे कोरोना वायरस के बाद जो है वो स्थिति काफी खराब हुई है, तो हमारी कंट्री की जो स्टेट्स है उन्होंने काफी सारा कर्जा जो है वो ले रखा है, राइट। तो फाइनेंशियल इंस्टेबल जो है वो हमारी कंट्री के अंदर हम लोग को देखने को मिल रहा है स्थिति। तो ये जो काउंसिल है उसका काम क्या रहता है कि हमारी कंट्री के अंदर फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रहे और फाइनेंशियल डेवलपमेंट रहे हमारी कंट्री में। तो ये एक नॉन स्टैट्यूटरी एपेक्स बॉडी है और जिसमें फाइनेंशियल रेगुलेटर्स हम लोग को देखने को मिलते हैं। ये किन मुद्दों के साथ डील करती है? Financial sector development, macro prudential supervision economy की, तो उस मामले में ये बेसिकली डील करती है, यानी कि देखती है कि हमारा निगरानी रखती है, सुपरविजन रखती है, राइट, हमारी कंट्री की इकोनॉमी जो है वो किस तरीके से उसको उसमें ग्रोथ और डेवलपमेंट लेकर आने, तो उस पर ये फोकस करती है। Union finance minister Shri Nirmala Sitharaman ji ने अभी हेड किया है तेईसवीं मीटिंग इसकी financial stability and development council की, और यहां पर बताया जा रहा है कि रिव्यू किया गया है फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के मुद्दों को, पॉलिसी मेजर जो है वो लेने की बात की गई है जिससे कि हमारी कंट्री में फाइनेंशियल स्टेबिलिटी हम लोग ला सकें, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिली है। विजय दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है? 16 December आपको रटा हुआ होना चाहिए। विजय दिवस 16 December को सेलिब्रेट किया जाता है। इस दिन जो है गाइस हम लोगों ने और हमारी जो इंडियन आर्मी है उसने पाकिस्तानी आर्मी को घुटने पे ले आई थी, क्योंकि क्या इशू हुआ था हम लोग को देखने को मिला था कि जो ईस्ट पाकिस्तान हुआ करता था, जो आज की डेट में हम लोग बांग्लादेश देखते हैं ना, वो ईस्ट पाकिस्तान हुआ करता था। तो प्रॉब्लम ये हुई थी कि ईस्ट पाकिस्तान के अंदर जो वेस्ट पाकिस्तान है, जो एक्चुअल जो पाकिस्तान है, तो वो किसी प्रकार के वहां के जो लोग हैं, स्पेशली बंगालीज जो हैं, उनके जो फेवर में कोई कानून नहीं लेके आता था। तो ये वाली चीज पाकिस्तान की तरफ से बहुत ज्यादा देखने को मिली थी। तो इसको लेकर वहां पर मौजूद जो बंगाली पॉपुलेशन जो थी उन्होंने विद्रोह कर दिया था, और फिर उसके बाद जो है वो बांग्लादेश ने इंडिया से जो है वो मदद मांगी और इंडिया ने, इंडियन आर्मी ने बांग्लादेश की सहायता करी और फिर पाकिस्तान को जो है वो घुटनों पर बैठाया और पाकिस्तान ने फिर ईस्ट पाकिस्तान जो है उसको छोड़ दिया और बांग्लादेश एक इंडिपेंडेंट कंट्री के तौर पर हमें नजर आई। तो 16 December 1971 को ये युद्ध शुरू हुआ था इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। इसको सबसे कम समय में लड़ा जाने वाला युद्ध जो है वो भी कहा जाता है, यानी कि पूरे दुनिया भर में जितने भी युद्ध जो लड़े गए हैं और जो सबसे कम समय का जो वॉर था वो ये हम लोग को देखने को मिला था इंडिया और बांग्लादेश का, राइट। तो इसमें जो है वो इंडिया की विजय हुई थी, जो इसलिए ये विजय दिवस हम लोग को देखने को मिलता है। और बांग्लादेश के अंदर इसको बिजोय दिवस के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। अब बात हो रही है नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी के म्यूजियम के बारे में, तो इनका म्यूजियम कहां पर सेटअप हुआ है, तो याद रखिएगा ये हुआ नहीं है, एक्चुअली में होगा ये, बस इसकी नींव जो है वो रख दी गई है। तो ये 23 जनवरी 2022 को सेटअप होगा और ये नया म्यूजियम हम लोग को देखने को मिलेगा, यानी कि ओपन हो जाएगा ये, राइट, कोलकाता के अंदर। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। 125वीं बर्थ एनिवर्सरी होने वाली है उस समय नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की 2022 में। और यहां पर बताया जा रहा है कि आ, सरकार ये भी प्लान कर रही है कि जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने जो किताबें लिखी थी तो उसको दोबारा से ये प्रिंट करवाएंगी सरकार, तो इस पर भी जो है वो अभी प्लानिंग चल रही है। तो ये चीज है।
Young champions of the earth, तो यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंट प्रोग्राम ने रिसेंटली नाम रखा है सात डायनामिक एनवायरमेंटलिस्ट का young champion of the earth, यानी कि सात एनवायरमेंटलिस्ट है उनको young champion of the earth का दर्जा दिया है। और विद्युत मोहन जो इंडिया के हैं उनको UNEP United Nation Environment Programme 2020 का यंग चैंपियनशिप अर्थ अवार्ड जो है वो प्रोवाइड किया गया है। तो विद्युत मोहन जी जो इंडिया के हैं ये को फाउंडर हम लोग को ताकाचर के देखने को मिल रहे हैं और अफोर्डेबल और पोर्टेबल बायोमास अपग्रेडिंग इक्विपमेंट्स ये लेकर आए हैं, जिसके तहत जो किसान हैं जो स्टबल बर्निंग करते हैं, जो भूसा को जला देते हैं ना किसान वगैरह, जो भूसे को जलाते हैं और उसको जलाने के बाद जो है फिर वो धुआं वगैरह होता है, पॉल्यूशन वगैरह होता है, कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन होता है, जिसके कारण से क्लाइमेट चेंज आज की डेट में हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो इसको कंट्रोल करने के लिए इन्होंने क्या किया, इन्होंने बोला कि किसान जो है वो जो भूसे को अपने जला देते हैं उसकी जगह किसान इस भूसे को बेच सकते हैं ऐसी कंपनी के पास जो कंपनी बायोगैस जो है वो बना सकती है, फर्टिलाइजर बना सकती है इस भूसे की मदद से, राइट। तो ये चीज, और ऐसे डिवाइसेस, ऐसे इक्विपमेंट्स जो है इन्होंने तैयार किए हैं, बनाए हैं और काफी सस्ते रेट में, जैसे कि कोई भी इसको खरीद कर एक अपना बिजनेस भी जो है वो शुरू कर सके। इवन किसान भी अपने पास जो है ये रखकर अपने भूसे को फर्टिलाइजर में कन्वर्ट कर लें, क्योंकि किसानों को फर्टिलाइजर की आवश्यकता होती है, राइट। तो ऐसी चीज जो है वो ये ऐसा इक्विपमेंट जो है वो इनके द्वारा बिल्डअप किया गया, तो उसको देखते हुए इनको ये अवार्ड दिया है यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंट प्रोग्राम के द्वारा। और सात लोगों को यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंट प्रोग्राम जो है ये अवार्ड देती है, right, young champions of the earth award. तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है, राइट, कि सात एंटरप्रेन्योर्स जिनकी उम्र तीस साल से कम की होती है उनको ये अवार्ड हर साल जो है वो दिया जाता है। तो आपको ये चीज पता होनी चाहिए। हिमालयन सीरो की यहां पर बात हो रही है। देखो हिमालयन सीरो इस प्रकार की दिखाई देती है, ये है एक स्पीसीज, मतलब पहले लग रहा था कि ये हिमालय से पूरी तरह से लुप्त हो गई है, बट अभी ये रिसेंटली नजर आई। कहां पर नजर आई? हिमालय के अंदर हम लोग को देखने को मिली कोल्ड डेजर्ट में, बट एक्चुअली में ये स्पीति वैली पर नजर आई पहली बार हिमाचल प्रदेश में। तो देखो क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि स्पीति वैली कहां पर है, तो हिमाचल प्रदेश आपको ध्यान में रखना है थोड़ा सा, राइट। तो इनकी जो स्पीसीज जो है गाइस ये डिक्लाइन हो रही है, इनकी जो पॉपुलेशन है वो लगातार कम होती जा रही है, तो इनको संरक्षण जो है वो दी हुई है, इनको प्रोटेक्शन जो है वो दी हुई है। हमारे even Indian wild life protection act 1972 के शेड्यूल वन के अंदर ये स्पीसीज है, यानी कि इनको हाईली मतलब प्रोटेक्शन देने की आवश्यकता है। तो ये शेड्यूल वन की स्पीसीज हम लोग को देखने को मिल रही है, राइट। इसके अलावा बात हो रही है सेनिका गन्स के बारे में। सेनिका गन क्या है? एक वेदर फिनोमेना हम लोग को देखने को मिलता है। सेनिका गन क्या होता है कि जैसे बिजली जैसे कड़कती है ना तो उसमें आवाज आती है, थंडर स्टॉर्म, जो बिजली कड़कती है तो आवाज नहीं आती, तो वैसी कुछ बहुत तेज नॉइज जो है वो सुनाई देती है, और या फिर ऐसी ऐसी नॉइज आती है जैसे किसी ने गोली चला दी, गन शॉट वाली नॉइज आती है। अर्थक्वेक जैसी भी नॉइज हम लोग को ऐसे फिनोमेना में देखने को मिलती है। इसको स्काई क्वेक भी कहा जाता है। ये बेसिकली आसमान से ऐसी आवाज जो है वो आती है, राइट। तो ये चीज बताई जा रही है। और हिमाचल प्रदेश के अंदर गंगा नदी के बैंक्स वगैरह जो है वहां पर ये आवाज इस प्रकार की सुनाई दी गई, राइट। तो इसलिए ये चीज news में थी, तो याद रखना ये वाली चीज भी काफी इंपॉर्टेंट है। सेनिका गन्स क्या है, तो वेदर फिनोमेना है, राइट, जिसमें आसमान से आवाज आती है।
आगे की बात करें, ग्रीन एमोनिया की बात हो रही है। ग्रीन एमोनिया यानी कि ये 100% रिन्यूएबल और कार्बन फ्री एमोनिया के तौर पर हमें देखने को मिलता है। 80% जो एमोनिया जो है गाइस पूरे दुनिया भर में जो प्रोड्यूस होता है वो हमारे एग्रीकल्चर में उपयोग में लिया जाता है फर्टिलाइजर बनाने के पर्पस के लिए, राइट, एमोनिया। और हमारी कंट्री के अंदर 100% रिन्यूएबल और carbon free ammonia, green ammonia के प्रोडक्शन पर काम चल रहा है। इस पर सरकार जो है वो बोली लगवा रही है कि जो भी जो है वो इंडिविजुअल इंडिया के अंदर जो, अ, ग्रीन एमोनिया प्रोजेक्ट जो है वो बनाएंगे तो उनको कुछ बेनिफिट वगैरह प्रोवाइड किए जाएंगे, तो ऐसा कुछ टेंडर वगैरह जो है वो दिया जा रहा है, राइट। तो उस पर बोली जो है वो ल-, लगाई जा रही है, जिससे कि हम लोग जो है वो एमोनिया के इंपोर्ट करने से बचें। ज्यादा से ज्यादा अगर हमारी कंट्री के अंदर प्रोडक्शन होगा तो एक तो हम लोग आत्मनिर्भर भी बनेंगे, राइट, जो कि आत्मनिर्भर अभियान जो सरकार का है तो उसको भी फुलफिल करेगी ये पर्टिकुलर, अ, जो प्रोजेक्ट हम लोग को देखने को मिल रहा है ये सरकार का ग्रीन एमोनिया प्रोजेक्ट, राइट। और इस प्रोजेक्ट को जो है वो, अ, पूरी तरह से कंडक्ट किया जा रहा है solar energy corporation of India limited के द्वारा, ग्रीन अमोनिया प्रोजेक्ट को। प्रोजेक्ट लून की बात हो रही है। लून में क्या होता है, इस प्रकार का देखो आप गुब्बारा टाइप का जो दिखाई दे रहा है ना, ये गूगल का प्रोजेक्ट लून हमें देखने को मिलता है। पहली चीज तो याद रखना, ये क्या होता है, गुब्बारा आसमान में जाता है और ये गुब्बारा इंटरनेट कनेक्टिविटी प्रोवाइड कराता है। जैसे इंटरनेट के लिए टावर्स वगैरह की आवश्यकता होती है ना, तो वैसे ये गुब्बारा जो है वो ऐसे ऐसे एरियाज पर इंटरनेट कनेक्टिविटी प्रोवाइड कराता है जिन रिमोट एरियाज पर इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं है। तो ये काफी शानदार, अ, प्रोजेक्ट है प्रोजेक्ट लून, गूगल का, आप याद रखिएगा, राइट। और अभी ये टॉपिक news में इसलिए था क्योंकि इसने एक रिकॉर्ड जो है वो बना लिया है। तो इसने किस प्रकार का रिकॉर्ड बनाया है, बताया जा रहा है कि इसने स्ट्रेटोस्फेरिक फ्लाइट जो है वो सबसे लंबे समय के लिए जो है वो करी है। 312 दिन के लिए ये हवा में था, स्ट्रेटोस्फीयर में ये था 312 दिनों के लिए, राइट। और ये बेसिकली इंटरनेट की सर्विस जो है वो प्रोवाइड करा रहा था। और बलून जो है इसमें हीलियम जो है वो भरा जाता है। हीलियम भरते हैं तो फिर बल-, बलून ऊपर नहीं उड़ जाता। जैसे आपने देखा होगा कई बार काफी सारे लोग जो बलून्स बेचते हैं तो जिसमें बलून जो है वो काफी सारे लोग खरीद कर उसको छोड़ते हैं आसमान में, तो वो सेलिब्रेशन नहीं करते बलून छोड़ दिया आसमान में बलून जा रहा है, तो वो बलून जो होते हैं वो हीलियम के होते हैं। तो सेम टेक्नोलॉजी इस पर भी है। तो ये वाला बलून भी जो है वो हीलियम का है जो कि आसमान में जाता है। और ये बेसिकली 2.1 लाख किलोमीटर का डिस्टेंस कवर कर सकता है, यानी कि बहुत समय तक ये आसमान में रह सकता है। अब 312 दिन की यहाँ पर बात हो रही है, लगभग पूरे पूरे साल के आसपास ही आप मान लो, राइट, कि ये जो है वो आसमान में है। तो ये एक रिकॉर्ड जो है वो उसने बनाया, तो दैट्स वाई ये टॉपिक news में था। बट फिर आप याद रखिएगा एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से कि प्रोजेक्ट लूम जो है वो गूगल का प्रोजेक्ट हमें देखने को मिलता है। वेस्टर्न सहारा कॉन्फ्लिक्ट काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। civil services की आप तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए ये टॉपिक को जानना बहुत जरूरी है, right. Western Sahara conflict, Polisario front और किंगडम ऑफ मोरक्को के बीच का ये कॉन्फ्लिक्ट है, ये विवाद हम लोग को देखने को मिलता है। पहले मोरक्को की लोकेशन आप देखो, मोरक्को एक कंट्री आपको यहां पर दिखाई देती है, या आप अगर अफ्रीका कॉन्टिनेंट को देखोगे तो उसके नॉर्थ वेस्ट की तरफ आप देखोगे, बिल्कुल एक्सट्रीम नॉर्थ वेस्ट की तरफ, तो आपको जो है ये दिखाई देगी मोरक्को नाम की एक कंट्री। यहां पर आप ऊपर देखोगे तो स्पेन दिखाई देगी, बट स्पेन और मोरक्को जो है वो जुड़ी हुई नहीं है, बीच में पानी हम लोग को देखने को मिलता है, समुद्र हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। तो ये क्या है, ये एक स्ट्रेट है या फिर जिसको चैनल भी कहते हैं, जिब्राल्टर स्ट्रेट या जिब्राल्टर चैनल के नाम से ये एरिया जो है वो जाना जाता है, राइट। तो ये मोरक्को कंट्री है। उसके नीचे आप देखोगे तो आपको ये वेस्टर्न सहारा एरिया आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। इस एरिया का नाम है वेस्टर्न सहारा, ये कोई कंट्री नहीं है, ठीक है। वेस्टर्न सहारा एरिया, आप सहारा डेजर्ट के नाम, के नाम से आप जानते ही होंगे ऑलरेडी, बट ये जो एरिया है ये वेस्टर्न सहारा का सेपरेट एरिया है। ये कोई बेसिकली किसी कंट्री के कंट्रोल में नहीं है। इस इस एरिया के ऊपर थोड़ा कंट्रोल जो है वो मोरक्को का है और थोड़ा कंट्रोल मॉरिटानिया का हमें देखने को मिला था। बट यहां पर रहने वाले जो मूल निवासी हैं, ये जो बेसिकली कम्युनिटी जो हम लोग को देखने को मिलती है, तो ये जो कम्युनिटी है यहाँ पे रहने वाली, तो उसने एक ऑर्गेनाइजेशन बना लिया था, एक फ्रंट बना लिया था जिसको पॉलीसेरियो फ्रंट के नाम से जाना जाता है, जो क्लेम करती है कि ये पूरी टेरिटरी जो है वो पॉलीसेरियो फ्रंट की हम लोग को देखने को मिल रही है, राइट, यानी कि इन कम्युनिटी की जो यहाँ पर रहती है, तो इन लोग जो है वो यहाँ पर रूल करना चाहते हैं। तो ये बेसिकली विवाद हम लोग को देखने को मिला था। इवन अगर यहाँ पर आपको दिखाई देगा तो थोड़े थोड़े से आइलैंड अगर आप देख रहे होगे तो ये कैनरी आइलैंड आपको दिखाई दे रहे हैं। कैनरी आइलैंड किसके? तो ये स्पेन के आइलैंड हम लोग को देखने को मिलते हैं, राइट। तो स्पेन भी इसके ऊपर जो है वो कब्जा लगाए बैठा था। इसके अलावा मॉरिटेनिया भी इसके ऊपर कब्जा लगाए बैठी थी, ये वाली कंट्री। ऊपर की बात करें मोरक्को, मोरक्को भी इसके ऊपर कब्जा लगाए बैठी थी। और इवन अल्जीरिया की बात करें तो अल्जीरिया भी इनडायरेक्टली कंट्रोल करता है इस क्षेत्र पे, क्योंकि ये जो पॉलीसेरियो हम लोग को देखने को मिलता है, पॉलीसेरियो फ्रंट, यानी कि जो ये यहाँ पे जो कम्युनिटी है रहने वाली, तो जिन्होंने ये ऑर्गेनाइजेशन एक फ्रंट जो है वो बनाया हुआ है, तो अल्जीरिया इस फ्रंट को सपोर्ट करती है डायरेक्टली, राइट। और इवन ये पॉलीसेरियो फ्रंट है, इसको तो एक समय पर यह भी कहना था कि अल्जीरिया जो है ये एरिया जो होगा वो अल्जीरिया का होगा, क्योंकि ये पॉलीसेरियो फ्रंट अल्जीरिया के अंडर रहकर काम करती है, ऑपरेट करती है, राइट। तो ऐसी चीज हम लोग को देखने को मिलती है। ये एक विवादित टेरिटरी है। तो ये कॉन्फ्लिक्ट जो है वो काफी पुराना है, काफी सालों से ये कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, नाइनटीन सेवेंटीज के आसपास से ये कॉन्फ्लिक्ट हम लोग को देखने को मिलता है। और सीज फायर, फायर एग्रीमेंट जो है वो उसका 1991 में हुआ था सीज फायर एग्रीमेंट, यानी कि यहाँ पर जो इशू जो चल रहा था, विवाद जो चल रहा था, उस पर रोक लगा दी थी यूनाइटेड नेशन के द्वारा, राइट, सीज फायर एग्रीमेंट के तहत कि अब कोई भी जो है वो किसी प्रकार का कॉन्फ्लिक्ट इशू जो है वो यहाँ पर नहीं करेगा। और बट फिर भी ये कॉन्फ्लिक्ट हम लोग को देखने को मिलता ही रहता है। और इस टेरिटरी के ऊपर सभी कंट्रीज मिलकर क्लेम क्यों कर, करती है, तो उसके पीछे की भी वजह आपको पता होनी चाहिए। तो ये जो टेरिटरी है ना गाइस, ये मिनरल्स के मामले में काफी रिच है। इवन यहाँ पर काफी सारी तेल की होने की संभावना भी हम लोग को बताई जाती है। तो काफी सारी कंट्री जो है वो रिसोर्सेज को देखते हुए इस टेरिटरी के ऊपर अपना कंट्रोल, अपना कब्जा जो है वो करने की कोशिश करती है, राइट। तो स्पेन ने भी किया था, मॉरिटानिया ने भी किया था और मोरक्को करती ही है। और अभी क्या हुआ है, यूनाइटेड स्टेट्स के जो प्रेसिडेंट है डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने बोल दिया है कि वेस्टर्न सहारा के ऊपर पूरा कंट्रोल जो होगा वो मोरक्को का होगा, यानी कि टोटली मतलब यूनाइटेड स्टेट्स ने कंप्लीटली जो है वो कह दिया ये वाली बात, यानी कि जो इंटरनेशनली जो ये मुद्दा हम लोग को देखने को मिलता था कि ये टेरिटरी जो होगी वो किस कंट्री के कंट्रोल में जाएगी, उसको ऑफिशियली यूनाइटेड स्टेट्स ने डिक्लेयर कर दिया कि ये पूरी टेरिटरी मोरक्को के कंट्रोल के अंदर हम लोग को देखने को मिलती है। तो यूएसए ने इसलिए किया है क्योंकि यूएसए चाह रहा है कि मोरक्को इसराइल के साथ अपने संबंध, अपने रिलेशनशिप जो है वो बना ले, राइट। तो इस पर ये यूएसए फोकस कर रहा था और इसने मोरक्को मान गई थी इसराइल के साथ अपने रिलेशनशिप को बनाने के लिए, तो उसके बदले में यूनाइटेड स्टेट्स ने मोरक्को का सपोर्ट करते हुए कहा कि वेस्टर्न सहारा जो है वो पूरा का पूरा आपका है। तो ये चीज हम लोग को इस प्रकार की देखने को मिली है। और मोरक्को चौथी कंट्री है जिसने अपने रिलेशनशिप इसराइल के साथ जो है वो बिल्डअप कर दिए हैं, यूएई, बहरीन और सूडान के बाद। और यूएई ने अब्राहम अकॉर्ड जो है या फिर अब्राहम एग्रीमेंट जो है वो साइन किया था इसराइल के साथ। तो देखो ये वाला जो टॉपिक है इसको मैंने civil services के अपने lecture में, डेली रेगुलर lecture में जो है वो डिटेल में कवर किया हुआ है कि ये क्या इशू हम लोग को देखने को मिला था इसराइल के बीच में और अरब कंट्रीज के बीच में। तो पूरा इशू मैंने आप लोग के लिए, क्योंकि पैलेस्टीन को सपोर्ट करती है अरब कंट्रीज और इसराइल और पैलेस्टीन के बीच में हम लोग को इशू देखने को मिला था, तो उसके बारे में एक आपको जानकारी होनी चाहिए। मैंने काफी डिटेल में ये टॉपिक एक्सप्लेन किया हुआ है। वनडे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बट civil services की आप तैयारी कर रहे हो तो जो रेगुलर civil services के LECTURES आते हैं उनको भी आप देखो। और अगर आप 2021 में अपीयर हो रहे हो तो जनवरी 2020 से मेरे पूरे LECTURES आप देखो, क्योंकि उन्हीं LECTURES के टॉपिक से रिलेटेड आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। आगे की बात करें, बिलीमोरा वगाई लाइन की यहां पर बात हो रही है, तो 107 साल पुरानी नैरो गेज रेलवे लाइन है। देखो पतली वाली ये नैरो वाली लाइन हम लोग को देखने को मिल रही है, छोटी रेल की पटरी है हमें देखने को मिल रही है, राइट। और ये कहां पर है? गुजरात में है। याद रखना बिलीमोरा वगाई लाइन कहां पर है? गुजरात, आपको याद रखना है। बहुत पुरानी, 107 साल पुरानी ये रेलवे की नैरो गेज लाइन है। ब्रॉड गेज होती है ना, ब्रॉड गेज लाइन जो है नॉर्मल जो आज की डेट में हम लोग ट्रेन देखते हैं जो पटरियों में चलती है, तो वो ब्रॉड गेज पर चलती है। और ये जो है ये छोटी पटरी है, नैरो गेज लाइन हमें देखने को मिली थी। गायकवाड़ डायनेस्टी के समय पर इसको शुरू किया गया था, इस लाइन को बिछाया गया था। गायकवाड़ डायनेस्टी जिसने 1913 में बड़ौदा में रूल किया था, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिली थी। इसके अलावा इंडस्ट्रियल हेरिटेज के तौर पर इसको प्रिजर्व किया गया है, राइट। और ऐसे 5 रूट्स को प्रिजर्व किया गया है इंडिया के अंदर 2018 में, उनमें से ये हम लोग को देखने को मिली है, राइट। और ये परमानेंटली क्लोज की गई है ये नैरो गेज, ये वाली लाइन हमें देखने को मिल रही है। तो ये बस आपको बेसिकली आइडिया सिर्फ लोकेशन से रिलेटेड होना चाहिए कि ये कहां पर है, ये बिलीमोरा, बिलीमोरा, राइट। तो इसका एक आपको आइडिया होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की बात हो रही है, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस पर एक सेपरेट वीडियो में काफी डिटेल में आप लोगों के लिए ऑलरेडी बना चुका हूं, पूरे कॉन्सेप्ट आप लोगों के कवर किए थे जो civil services की जो स्टूडेंट्स तैयारी करते हैं। बट बाकी वनडे एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से जैसी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस आप सुनो, आपके दिमाग में मेडिटेरेनियन सी आनी चाहिए। ये मेडिटेरेनियन सी हम लोग को यहाँ पर इसराइल के बगल में देखने को मिल रही है, पूरी टर्की इसराइल ये वो, तो यहाँ पर मेडिटेरेनियन सी है, ठीक है। मेडिटेरेनियन सी में होता क्या है, एक तूफान आता है, ठीक है, एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल स्टॉर्म हमें देखने को मिलता है, मेडिटेरेनियन सी पर आता है और वहां से जो ये हवा होती है वो इंडिया की तरफ आती है। और जब ये हवा जो है वो इंडिया की तरफ आती है तो उस बीच हमें देखने को मिलता है कि ये हवा जो है जब ये तूफान जो आता है उसके कारण जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड में स्नोफॉल होती है और दिल्ली का टेम्परेचर एकदम से गिर जाता है, घट जाता है, राइट। बाकी इसका अगर आपको कॉन्सेप्ट डिटेल में समझना है तो एक सेपरेट वीडियो इस पर बनाया हुआ है, जो भी स्टूडेंट रेगुलरली LECTURES को फॉलो करता है, आप चाहें तो नीचे कमेंट बॉक्स पर लिंक डाल दीजिएगा अपने सेपरेट वीडियो की, राइट। और या फिर बता दीजिएगा कि कहां पर जो है वो सेपरेट वीडियो किस दिन के lecture में मैंने बताया हुआ है इस वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के बारे में। हालांकि मैंने शायद सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के टॉपिक पर। आगे की बात करें, north eastern region power system improvement project की यहां पर बात हो रही है। तो देखो नाम से ही समझ में आ रहा है ये प्रोजेक्ट कौन सा है। ये प्रोजेक्ट पावर सिस्टम को इंप्रूव करने को लेकर प्रोजेक्ट है। जो पावर सिस्टम कौन से होते हैं, जो हमारे घर में जो इलेक्ट्रिसिटी जो आ रही है, बिजली के खंभे जो लगे हुए हैं, वो पूरा पावर सिस्टम है, राइट। तो नॉर्थ ईस्टर्न क्षेत्र में बिजली इलेक्ट्रिसिटी की कनेक्टिविटी जो है वो हो सके, पावर सिस्टम वहां का बेटर हो सके, तो उसका ये प्रोजेक्ट है। Cabinet committee on economic affairs ने कहा है, अप्रूवल दिया है कि इस प्रोजेक्ट के ऊपर जो खर्चा होता है, जो कॉस्ट एस्टिमेट जो किया जाता है, तो उसको ये रिवाइज करेंगे, यानी कि देखेंगे कि आज की डिमांड के हिसाब से कितना पैसा और लगाना है, तो उसके अकॉर्डिंग जो है वो बजट इस प्रोजेक्ट के लिए एलोकेट करेंगे। और ये जो ये जो ये वाला जो प्रोजेक्ट है ये सेंट्रल स्कीम के अंडर हमें देखने को मिलता है, और सेंट्रल स्कीम के तहत कौन सी मिनिस्ट्री इस प्रोजेक्ट को पूरी तरह से इंप्लीमेंट करती है, इंप्लीमेंट नहीं कहेंगे, कौन सी मिनिस्ट्री इस प्रोजेक्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो मिनिस्ट्री ऑफ पावर। और इंप्लीमेंट जो है वो किया जाता है इस प्रोजेक्ट को पावर ग्रिड के द्वारा, जो कि एक सेंट्रल पीएसयू है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, जो कि अगेन पावर मिनिस्ट्री के अंडर ही आती है। और इस प्रोजेक्ट को फंड किया गया है वर्ल्ड बैंक के द्वारा और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा 50-50 के शेयर पे, 50-50 के शेयर पे, राइट। एंटी रेप लॉ किस कंट्री ने अभी पास किया है रिसेंटली? ये पाकिस्तान है। पाकिस्तान के अंदर एंटी रेप लॉ पास हुआ है। तो रेप के जो मामले होते हैं गाइस, तो उसकी जल्दी से जल्दी जांच हो, कार्रवाई हो और जल्दी से जल्दी जजमेंट उसका हो जाए, यानी कि कोर्ट कचहरी में भी केस जो है वो ज्यादा लंबा ना खींचे, तो इसको लेकर पाकिस्तान सरकार जो है ये एक कानून जो है वो लेकर आई है। तो ये ऑर्डिनेंस है, बताया जा रहा है कि ऑर्डिनेंस को कंटिन्यू रखने के लिए चार महीने के अंदर अंदर पार्लियामेंट की, पार्लियामेंट के अप्रूवल की आवश्यकता होगी, यानी कि पार्लियामेंट बिल को जो है अगर ये पास कर देगी, वहां पर इस कानून को पास कर देगी, तो फिर ये कंटिन्यू हो जाएगा, ये परमानेंट कानून बन जाएगा, वरना चार महीने के बाद जो है ये शायद ये खत्म भी हो सकता है, ठीक है। बट ये वाली भी एक बेसिक जानकारी आपको पता होनी चाहिए। बट हालांकि एग्जामिनेशन में आपसे यही पूछा जाएगा कि एंटी रेप लॉ भी किस कंट्री ने जो है वो लॉन्च लेकर आई है सामने, राइट, कानून लेकर आई है anti rape law. International migrant day की यहाँ पर बात हो रही है। 18 December को इंटरनेशनल माइग्रेंट डे जो है वो ऑब्जर्व किया जाता है। किसके द्वारा ये ऑब्जर्व किया जाता है? यूनाइटेड नेशंस के द्वारा और भी दूसरे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। इस बार की जो थीम है वो है री इमेजिनिंग ह्यूमन मोबिलिटी। देखो थीम इंटरनेशनल जो भी होती है, अगर आप हिंदी मीडियम से इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इंटरनेशनल थीम को आपको इंग्लिश मीडियम में ही देखना जरूरी है, राइट। तो ये वाली चीज 18 December को ही क्यों चुना गया कि इंटरनेशनल ये वाला डे मनाया जाएगा, इंटरनेशनल माइग्रेंट डे जो है वो मनाया जाएगा, ऑब्जर्व किया जाएगा, क्योंकि 18 December को इंटरनेशनल कन्वेंशन यानी कि एक एग्रीमेंट जो है वो सामने आया, किस चीज को लेकर? Rights of all migrant workers के प्रोटेक्शन को लेकर, कि जितने भी माइग्रेंट वर्कर्स जो होते हैं, माइग्रेंट वर्कर्स मतलब पत-, पता होगा ना आपको, जो अभी जैसे हमें देखने को मिला था कि हमारे यहाँ के जो लॉकडाउन के समय पे काफी सारे जो लेबर्स जो थे, अ, तो वो अपने अपने गांव जो है वो चले गए थे। तो लेबर जो थे वो कौन थे? माइग्रेंट लेबर्स थे, जो कि अलग-अलग स्टेट से, अलग-अलग जगह से जो है वो सिटीज में आए थे, अलग-अलग एरिया से सिटी में आए थे, राइट, मूव करके। तो माइग्रेंट लेबर्स थे, काम की तलाश पे आए थे और उनको वापस जाना पड़ा अपने अपने गाँव, राइट। तो ये बेसिकली माइग्रेंट वर्कर्स जो होते हैं, लेबर जो होते हैं, उनके अधिकार को प्रोटेक्ट करने को लेकर ये दिवस हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। उसी चीज से रिलेटेड ये अवेयरनेस क्रिएट करता है और इसी पर ही एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट हमें देखने को मिला था। तो दैट, और ये 18 December को जो है ये एग्रीमेंट लागू किया गया था और अडॉप्ट किया गया था। तो इसीलिए ये चीज जो है वो हम लोग को देखने को मिलती है कि 18 December सेलिब्रेट किया जाता है इंटरनेशनल माइग्रेंट डे के तौर पर। सी एम एस जीरो वन क्या है? तो सी एम एस जीरो वन एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट है, याद रखिएगा। अभी रिसेंटली इंडिया ने इसको लॉन्च किया है। ये कम्युनिकेशन सैटेलाइट जो है वो जियो स्टेशनरी ट्रांसफर ऑर्बिट में जाकर, अ, जो है वो, अ, मूव करेगी, यानी कि घूमेगी ऑर्बिट में। और इसको पहले जी सैट ट्वेल्व आर के नाम से जाना जा रहा था और इसको P S L V C fifty launch vehicle से हमें, ह-, ह-, हमारे द्वारा लॉन्च किया गया है। और फोर्टी सेकेंड कम्युनिकेशन सैटेलाइट है ये इंडिया की, ये वाली जानकारी भी आपको होनी चाहिए। Golden peacock environment management award की यहाँ पर बात हो रही है। जो हमारी सेल है, steel authority of India limited, उसको ये अवार्ड मिला है, golden peacock environment management award. देखो नाम सीजन में आ रहा है एनवायरमेंट मैनेजमेंट अवार्ड, तो हमारा जो एनवायरमेंट है उसको मैनेज करने का अवार्ड है। तो सेल ने क्या ऐसा किया कि एनवायरमेंट मैनेजमेंट पर इसने जो काम किया, तो वो भी अपन देखते हैं कि सेल ने क्या काम किया। तो देखो सेल का एक डिवीजन है, एनवायरमेंट मैनेजमेंट डिवीजन, जिसको इसने 1989 में एस्टेब्लिश किया था। इस डिवीजन को ये अवार्ड मिला, या फिर इस डिवीजन के कारण सेल को ये अवार्ड मिला है, राइट। तो ये जो डिवीजन है ये एनवायरमेंट प्रोटेक्शन पर काम करता है। ये वेरियस एनवायरमेंट मेजर जो है, यानी कि तौर तरीके जो है वो अपनाता है, जैसे कि पोल्यूशन कंट्रोल फैसिलिटी को अपग्रेड करता है कि क्या चीज लाई जाए जिससे कि पोल्यूशन को कंट्रोल किया जा सके, राइट। और जो वेस्ट वाटर जो होते हैं, खराब पानी जो होता है, जैसे कि इंडस्ट्रीज वगैरह से जो वेस्ट वाटर निकलता है ना, तो ऐसे वेस्ट वाटर को कैसे ट्रीट करना है, तो उस पर ये अलग-अलग टेक्नोलॉजी जो है वो लेकर आते हैं, राइट। इसके अलावा ग्रीन कवर को कैसे बढ़ाना है, जो पेड़ पौधे जो है वो, अ, मतलब उसको इंक्रीज करने के ऊपर जो है ये वेरियस इनिशिएटिव जो है वो लेकर आता है। तो ये जो बॉडी है ये बेसिकली एनवायरमेंट प्रोटेक्शन को लेकर काम करती है, डिवीजन एनवायरमेंट प्रोटेक्शन को लेकर काम करता है। उसी चीज को देखते हुए ये अवार्ड जो है वो इनको मिला है, राइट। और ये अवार्ड जो है वो किसके द्वारा शुरू किया गया था? वर्ल्ड एनवायरमेंट फाउंडेशन के द्वारा 1998 में शुरू किया गया था। प्रेस्टीजियस अवार्ड है ये, एनवायरमेंट मैनेजमेंट को लेकर हमें देखने को मिलता है। अब जी सेवन समिट 2021 की बात हो रही है। 2021 में जी सेवन समिट हमें देखने को मिलने वाली है। इस समिट को किसके द्वारा होस्ट किया जाएगा? तो यूनाइटेड किंगडम आपको याद रखना है। यूनाइटेड किंगडम के प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन ने हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर को इनवाइट किया है। तो ये चीज हमें देखने को मिली थी जी सेवन समिट के लिए, जो कि 2021 में होने वाली है। एक्चुअली जी सेवन समिट जो है गाइस, ये आई क्यों थी, यानी कि ये जी सेवन हम लोग क्यों बोलते हैं? तो देखो 7 कंट्रीज हैं वो वो इसका आज की डेट में हिस्सा है, बट वैसे तो ओरिजिनली ये जी एट के नाम से जानी जाती थी। पहले आठ कंट्रीज थी जो कि इकट्ठा हुई थी 1973 में जो ऑयल क्राइसिस हुए थे उसके कारण से इकोनॉमिक और पॉलिटिकल इशू काफी ज्यादा बढ़ रहा था। तो उसको रिजॉल्व करने के लिए, उसके बारे में बातचीत करने के लिए कि जिसके चलते इकोनॉमिक क्राइसिस जो है वो रिजॉल्व किए जा सके 1973 के ऑयल क्राइसिस के बाद, राइट। तो उस पर यह विचार करने के लिए ये समिट जो है वो हमें देखने को मिलती थी। तो जी एट हुआ करती थी, रशिया उस समय इस आ, का हिस्सा था इस समिट का, जी एट के तौर पर ये जानी जाती थी जो। बट रशिया को क्यों निकाल दिया गया? तो रशिया ने क्या किया था गाइस, तो रशिया ने 2014 के अंदर क्रीमिया के ऊपर जो है वो कंट्रोल किया था। यूक्रेन क्रीमिया वाला इशू आपको पता होगा, तो उस पर जो है वो इसने कंट्रोल करने की कोशिश करी थी। इसके इसी चीज को देखते हुए इसको जो है वो जी सेवन से हटा दिया गया, निकाल जी एट से हटा दिया गया। फिर बाद में जाकर ये ग्रुप जो है वो जी सेवन के नाम से जाना जाने लगा। तो इसमें मोस्ट इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज हम लोग को देखने को मिलती है, United States, UK, France, Germany, Italy, Japan और कनाडा इसकी मेंबर है। इंडिया इसकी मेंबर नहीं है, याद रखिएगा। इंडिया को जो है वो अभी रिसेंटली इनवाइट किया गया है ये ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर के द्वारा, दैट्स वाई ये टॉपिक news में था। तो ये जी एट और जी सेवन दोनों के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, दोनों एक ही है। पहले जी एट के नाम से जानी जाती थी, आज की डेट में जी सेवन के नाम से जानी जाती है। और स्पेशली ये वाले इनके मेंबर्स के नाम याद रख लेना कि कौन सी कौन सी कंट्रीज की मेंबर है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन जो है वो अक्सर civil services पूछती है या फिर वेरियस वनडे एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं। किस पर्टिकुलर स्टेट ने लैंड ग्रैबिंग प्रोहिबिशन एक्ट 2020 जो है वो लाया है? तो ये जो स्टेट है वो है गुजरात। नाम से ही आपको समझ में आ जाना चाहिए कि ये जो कानून है वो क्या करेगा। तो जो भी लोग किसी की जमीन के ऊपर कब्जा कर लेते हैं तो उनको रोकने पर यह काम करेगा, या फिर कोई भी लोग हैं जिनकी जमीन जो है किसी के द्वारा मतलब कब्जा कर ली जाती है किसी की जमीन, तो फिर क्या कर सकता है सामने वाला बंदा जब कोर्ट केस में जाएगा तो उस केस को जो है वो जल्दी जल्दी रिजॉल्व किया जाएगा। और स्पेशली यहाँ पर टारगेट किया जा रहा है स्मॉल फार्मर्स और सिटीजन्स को, जो गरीब लोग हैं ना, जिनकी जमीन के ऊपर अगर कोई कब्जा कर ले तो फिर हमें देखने को मिलता है कि वो कोर्ट कचहरी चलती है और जमीन के मामले आप जानते ही हैं कि सालों साल तक चलते हैं। तो जल्दी से जल्दी मामला जो है वो इस प्रकार का कब्जे से रिलेटेड मामला जो है वो रिजॉल्व हो जाए, तो उसको लेकर ये बिल हमें या फिर एक कानून हमें देखने को मिला है गुजरात के अंदर, राइट। इसमें ग्रैबर को डिफाइन किया है कि कोई भी ऐसा व्यक्ति जो कि इलीगल तरीके से किसी को डरा कर धमका कर उसकी जमीन पर कब्जा कर लेता है तो वो ग्रैबर, ग्रैबर कहलाता है, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिलती है। आगे की बात करें, इसरो एसएसए कंट्रोल सेंटर नेत्र हम लोग को देखने को मिल रहा है। नेत्र का फुल फॉर्म है network for space object tracking and analysis. नाम से क्या समझ में आ रहा है, ये स्पेस के ऑब्जेक्ट को ट्रैक करने के पर्पस के लिए ये नेत्र हमें देखने को मिलता है। मैं सिंपल सॉर्टेड तरीके से समझाता हूं कि नेत्र करता क्या है। तो जैसे हमारे जो इंडियन एसेट्स हैं स्पेस में, कौन सा स्पेस में हमारा इंडियन एसेट है, जैसे हमारी सैटेलाइट, तो हमारी सैटेलाइट है, हमारी सैटेलाइट ऑर्बिट पे मूव कर रही है। अब देखो स्पेस में बहुत सारी चीज हो सकती है, जैसे कि दूसरी कंट्री की सैटेलाइट हो सकती है, राइट, जैसे कि कोई एस्टेरॉइड वगैरह हो सकता है, जो चट्टान वगैरह नहीं घूमती रहती स्पेस में, एस्टेरॉइड जिसको अपन कहते हैं, अभी थोड़ी देर पहले ही पढ़ाया था मैंने आपको। तो क्या होता है कि कभी-कभी हमारी सैटेलाइट के पास अगर कोई अननोन ऑब्जेक्ट अगर आ रहा है, राइट, तो आएगा तो वो ऑब्वियसली बात है सैटेलाइट के साथ टकरा जाएगा, और टकराएगा तो फिर सैटेलाइट डैमेज हो जाएगी, तो सैटेलाइट के वेरियस फंक्शंस वगैरह जो है वो काम करना बंद कर जाएंगे, या फिर हो सकता है कि क्रैश हो जाए। तो सैटेलाइट को मैन मेड या फिर नेचुरल ऑब्जेक्ट से प्रोटेक्ट करने के लिए ये नेत्र हमें देखने को मिल रहा है। ये हमारी सैटेलाइट को जो है वो बता देगा, अगर सैटेलाइट के पास कोई भी ऑब्जेक्ट अगर आ रहा होगा तो सैटेलाइट को वार्न कर देगा, जैसे कि सैटेलाइट जो है वो स्लो हो जाए, वो ऑब्जेक्ट निकल जाए जिसके चलते, या फिर सैटेलाइट अपना पाथ जो है, अपना रास्ता जो है वो थोड़ा सा चेंज कर ले, जिससे कि वो टकराने से, कोलिजन से जो है वो बच जाए। तो उस पर ये नेत्र हम लोग को देखने को मिल रहा है इसरो का, राइट। तो ये चीज जो है वो बताई जा रही है, इसके बारे में आपको एक जानकारी होनी चाहिए। बेंगलुरु मिशन 2022 की यहां पर बात हो रही है। इस मिशन का एम यह है कि बेंगलुरु के अंदर नेसेसरी इंफ्रास्ट्रक्चर और बेसिक एमिनिटीज की फैसिलिटी जो है ये, अ, मिशन जो है वो प्रोवाइड कराने वाला है, जिसके चलते डे टू डे चैलेंजेस जो बैंगलोर के अंदर लोग जो फेस करते हैं, स्पेशली बहुत बड़ा जो चैलेंज है वो ट्रैफिक कंजेशन का है। बैंगलोर के अंदर ट्रैफिक कंजेशन बहुत ज्यादा देखने को मिलता है। बताया जाता है कि पिछले दो डिकेड से लगभग 20 सालों के कंपैरिजन में बैंगलोर के अंदर 4 गुना ज्यादा गाड़ियां जो है वो बढ़ गई हैं, राइट, व्हीकल्स जो है वो 4 गुना ज्यादा बढ़ गए हैं। तो ट्रैफिक काफी ज्यादा होता है। ट्रैफिक कंजेशन को रोकने के लिए वेरियस इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह क्रिएट करने को लेकर ये प्रोजेक्ट है, जैसे कि ओवरब्रिज बना दिया, अंडरब्रिज बना दिया, जैसे कि ट्रैफिक जो है वो थोड़ा सा, अ, वो हो जाए, यानी कि सेपरेट वगैरह हो जाए, डाइवर्ट हो जाए, राइट। और ये बताया जा रहा है कि ये प्रोजेक्ट जो है ये one of the best in the world, Bengaluru को बनाने को लेकर हमें देखने को मिल रहा है कि बेंगलुरु को पूरे दुनिया भर में बेस्ट सिटी जो है वो बनानी है। और ये बताया जा रहा है कि, अ, सेवेंटी फिफ्थ ईयर ऑफ इंडिपेंडेंस कब है? 2022 में, 75वां इंडिपेंडेंस डे हम मनाएंगे 2022 में। तो तब तक ये बताया जा रहा है कि हम लोग जो है वो बेंगलुरु को काफी अच्छा कर लें, तो यानी कि सरकार जो है वो बेंगलुरु के अंदर वेरियस इनिशिएटिव लाकर बेंगलुरु को बेस्ट सिटी बना सके पूरे दुनिया भर की, राइट। तो इसको लेकर ये प्रोजेक्ट या मिशन हम लोग को देखने को मिल रहा है, राइट। मिशन का नाम याद रखना बेंगलुरु मिशन 2022, देखो नाम सीजन में आ रहा है, सेवेंटी फिफ्थ ईयर ऑफ इंडिपेंडेंस जो है वो हमारा 2022 में हमें देखने को मिलता है। हमारे भारतीय गरीबों को प्रोटेक्ट करने के लिए वर्ल्ड बैंक का एक प्रोजेक्ट हम लोग को देखने को मिल रहा है। 400 मिलियन यूएस डॉलर का ये प्रोजेक्ट है। इस प्रोजेक्ट के, के लिए इंडिया और वर्ल्ड बैंक के बीच में हम लोग को देखने को मिला एग्रीमेंट हुआ है। इंडियन गरीब जो है और जो वल्नरेबल पॉपुलेशन जो हमारी है जो कि कोरोना वायरस के कारण अफेक्ट हुई है, तो उनको प्रोटेक्ट करने को लेकर ये प्रोजेक्ट है। इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन जो वर्ल्ड बैंक का है उससे ये क्रेडिट जो है वो आएगा, उससे ये पैसा जो है वो लाया जाएगा। तो ये चीज हमें देखने को मिल रही है गाइस। और ये था लास्ट टॉपिक गाइस। और आपको अगर ये वनडे वाला इनिशिएटिव अच्छा लगा है और इसी प्रकार से मैं कंटिन्यू रखूं आप लोगों के लिए इनिशिएटिव, तो ज्यादा से ज्यादा लेक्चर को शेयर कीजिएगा, लाइक का बटन जरूर हिट कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर पूरे हर एक टॉपिक मैं आपके कवर कराता हूं और आपका कोई भी टॉपिक अब इस चैनल पर छूटेगा नहीं। चाहे अगर आप स्टेट civil services की तैयारी कर रहे हो, civil services की तैयारी कर रहे हो, वैसे तो civil services के स्टूडेंट्स के लिए कोई टॉपिक छूटता नहीं था, सब कुछ अपन कवर करते थे, बट अब अगर आप किसी भी एग्जाम में अपीयर हो रहे हो पूरी चीज आपको यहाँ पर मिलेगी।
राइट, ए टू जेड। और मैं पूरी चीज आपके लिए कवर करा रहा हूँ, एक्स्ट्रा मेहनत कर रहा हूँ, एक्स्ट्रा काम कर रहा हूँ, तो थोड़ी सी बस आपके लिए ये फर्ज बनेगा कि आप शेयर जरूर कर दिया करो लेक्चर को। और इस लेक्चर की अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो गाइस फिफ्टी रुपीज पर मंथ की इसकी पीडीएफ की फीस है। नीचे डिस्क्रिप्शन पर पूरी डिटेल लिखी हुई है कि आप कैसे इस पीडीएफ को जो है वो ले सकते हैं, ठीक है। और अगर कोई परेशानी आती है तो आप मुझे फेसबुक पर मैसेज करके जो भी आपकी क्वेरी है वो पूछ सकते हैं, या फिर ये मेरा नंबर है nine seven one three two eight two eight three eight. याद रहे इस नंबर पर कॉल मत करना, कॉल अटेंड नहीं किए जाएंगे। एसएमएस के थ्रू या टेलीग्राम पर मैसेज करके आप मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो अब मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead.